Hello students, welcome to Magnet Brains Hindi. मेरा नाम है अवनीश त्रिपाठी। तो कक्षा 12 इतिहास का एक नया चैप्टर पार्ट 7, एक साम्राज्य के राजधानी विजयनगर, जो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही हिस्टोरिकली जिसको कह सकते हैं हमेशा न्यूज में भी रहने वाला और बेहद खास चैप्टर लेकर मैं आपके सामने उपस्थित हूं। विजयनगर साम्राज्य की बात हर जगह होती है, बार बार ऐतिहासिक दृष्टिकोण से भी, परीक्षाओं में भी जिससे सबसे अच्छे क्वेश्चन आते हैं, और भारत के गौरव का एक कारण भी रहा है ये साम्राज्य। ये इंपॉर्टेंट चैप्टर लेकर आज मैं आपके सामने उपस्थित हूं, जिस चैप्टर को आज एक बार में, यानी इसकी जितने इंपॉर्टेंट टॉपिक और पॉइंट्स हैं जो आपके सिलेबस के लिए इंपॉर्टेंट है, उसको एक बार में समझने का प्रयास करेंगे। तो एक कॉपी और छोटा पेन लेके आप बैठ सकते हैं, अदरवाइज आप वैसे भी इसको सुन सकते हैं और बाद में रिवाइज भी कर सकते हैं। और बेहद रोचक कहानी और बेहद रोचक चैप्टर के साथ मैं आज आपको इस पूरे एक तरह से इस कहानी का वर्णन करूंगा और इस पूरे साम्राज्य के बारे में आपको बताऊंगा। पर उससे पहले कि ये इंपॉर्टेंट चैप्टर मैं शुरू करूं, एक खास बात आप समझ लीजिए कि magnet brains hindi एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर आप घर बैठे कक्षा 7 से 12 तक की सारी शिक्षा बिल्कुल निःशुल्क ले सकते हैं। आप किसी स्टेट बोर्ड यानी UP board, Bihar board, Madhya Pradesh board, किसी बोर्ड से पढ़ रहे हो या सीबीएसई बोर्ड से पढ़ाई कर रहे हैं, आपकी सारी की सारी शिक्षा यहां पर हिंदी माध्यम में बिल्कुल निःशुल्क है। यहां पर आपको एक या दो चैप्टर पढ़ने के बाद कोई पेड सब्सक्रिप्शन नहीं लेना है। तो इसी खास जानकारी के साथ <clears throat> शुरू करते हैं ये बेहद रोचक चैप्टर और समझते हैं कि विजयनगर के बारे में और विजयनगर का पूरे साम्राज्य के बारे में। अब देखिए, एक चीज समझ लीजिए, जैसे जैसे मैंने आपको पहले भी चर्चा भक्ति आंदोलन में कर रहे थे 8वीं से 18वीं शताब्दी तक हमने चर्चा की कि कैसे पहले प्राचीन इतिहास में देखा कि गुप्त वंश तक एक बड़ा साम्राज्य चल रहा था। अब 8वीं से 18वीं शताब्दी के बीच की अगर हम बात करें, खास करके 8वीं से 13वीं शताब्दी तक अगर हम बात करें, तो भारत में खासकर उत्तर भारत में कोई बड़ा साम्राज्य दिखाई नहीं पड़ा था। थोड़ा राजपूत वंश कुछ आए थे यहां पर, लेकिन एक ऐसा वंश जो पूरे भारत पर प्रभाव डाल सके, ऐसे किसी भी वंश की या ऐसे किसी भी साम्राज्य की कमी दिखाई पड़ रही थी। ऐसे में दक्षिण भारत में कई साम्राज्य बने, जैसे चालुक्य चोल बने, लेकिन चालुक्य चोल भी धीरे धीरे क्या होते गए, 13वीं शताब्दी आते आते खत्म होते गए। उसके बाद देवगिरी के यादव और काकतियाज, वारंगल के शासक, ये सारे शासकों का उदय हुआ, लेकिन धीरे धीरे सबकी शक्ति छीड़ होती चली गई। और बाद में जब दिल्ली सल्तनत की स्थापना खास करके हुई तो सबकी शक्तियां नीचे चली आई। लेकिन दिल्ली सल्तनत भी खास करके 1330-36 के आसपास मोहम्मद बिन तुगलक के आसपास उसके कुछ गलत नीतियों और निर्णयों के कारण एक अराजकता सी पूरे देश में फैल रही थी। और इस अराजकता फैलने से उन शक्तियों को मौका मिलता उभरने का जो थोड़ी ताकतवर हो। और ऐसे में दक्षिण भारत में दो महत्वपूर्ण शक्तियां बनकर उभरी, और वो दो महत्वपूर्ण शक्तियों में एक शक्ति की हम चर्चा करेंगे। तो एक शक्ति जो बनके उभरी थी उस समय, वो बनी कौन सी, जो बेसिकली हमको चर्चा करनी है जिसकी, वो कौन सी, विजयनगर।
विजयनगर। और एक जो संपत शक्ति बन के उभरी वो कौन सी थी? वो थी एक तरह से कह सकते हैं कि बहमनी जो अंपायर पूरा रहा। ठीक है, तो आज हमको चर्चा करनी है विजयनगर साम्राज्य की, कि विजयनगर साम्राज्य जो खासकर 1336 के आसपास से बनकर उभरा, उस साम्राज्य की पूरी कहानी क्या थी, उस साम्राज्य की विशेषताएं क्या थी, उस साम्राज्य के महत्वपूर्ण शासक कौन से हुए, उस शासन व्यवस्था की विशेषताएं क्या थी। तो इस चैप्टर में बेसिकली हमको यही देखना है। अब ये जो साम्राज्य विजयनगर साम्राज्य जिसकी चर्चा हम करने जा रहे हैं, इसमें मुख्य रूप से ये तीन वंश आपको दिखाई देंगे। इन तीन वंशों के नाम से ही या इन तीन वंशों के ही मिलाकर पूरे विजयनगर साम्राज्य की बात की जाती है, जो बाद में फिर खत्म भी हो गया तलु वंश के बाद। धीरे धीरे कृष्णदेवराय सबसे प्रमुख राजा हुए और उसके बाद फिर उसकी भी शक्ति कमजोर होती गई। लेकिन ये जो विजयनगर साम्राज्य है इसकी जो कहानी है वो रोचक है। अब देखिए, ये जो विजयनगर साम्राज्य है इसमें सबसे पहला जो वंश आया वो संगम वंश आया। संगम वंश 1336 से 1486 वर्ष तक रहा और इसकी स्थापना की दो भाइयों हरिहर और बुक्का ने, और उन्हीं के पिता का नाम संगम, इसलिए संगम डायनास्टी इसका नाम पड़ गया। ठीक है, इसके बाद एक वंश जो इस विजयनगर साम्राज्य में आया वो शलू वंश आया। इसके भी कुछ महत्वपूर्ण राजा हुए जिसकी चर्चा हम करेंगे। और बाद में फिर एक साम्राज्य जो इसमें वंश जो है वो तलु वंश। तो संगम, शलू और तलु, ये तीन महत्वपूर्ण शासन है और कृष्णदेव राय सबसे महत्वपूर्ण शासक। ये दो तीन चीजें आपको ध्यान रखनी है। अगर मैं थोड़ी सी संगम वंश की भी बात करूं तो इसमें जो राजाओं के प्रमुख रूप से नाम आते हैं उसमें सबसे पहले हरिहर जिसकी बात आती है सबसे पहले, और बुक्का। अब ये दो भाइयों की कहानी भी बड़ी इंटरेस्टिंग है। दिल्ली सल्तनत के शासक ने पहले आक्रमण किया, वो जहां पर रहते थे उनको बंदी बना के ले गए, इस्लाम कबूल करवा लिया। बाद में इनको अपने यहाँ एक तरह से कह सकते हैं कि एक सेना में अच्छा इनको पद दिया और कुछ विद्रोह दक्षिण भारत में हुआ तो इसी दिल्ली सल्तनत के राजा ने इनको भेजा दक्षिण भारत में कि जाइए विद्रोह शांत करिए। लेकिन यहां पर ये एक संत के प्रभाव में आ गए और इस संत के प्रभाव में आने के बाद दोबारा उन्होंने हिंदू धर्म को अपना लिया। और फिर जब मोहम्मद बिन तुगलक के राज में अराजकता फैली तो उन्होंने नया वंश की स्थापना कर दी, नए साम्राज्य की स्थापना कर दी जो विजयनगर साम्राज्य है। तो उसमें हरिहर बुक्का, हरिहर द्वितीय जो उसका पुत्र हुआ, देवराय प्रथम और विजय, ये महत्वपूर्ण कुछ राजा हुए जो संगम वंश के हुए। और देखेंगे कि क्या इनकी नीतियां रही, किस तरह से पूरा विजयनगर साम्राज्य जो है वो आगे बढ़ रहा था। लेकिन विजयनगर साम्राज्य को आप तीन राजाओं में डिवाइड करके देख सकते हैं, तीन राजाओं की इसमें प्रमुख रूप से चर्चा आती है। तो आइए अब समझते हैं कि पूरा विजयनगर साम्राज्य क्या है और इसकी क्या क्या प्रमुख विशेषताएं रही हैं। अब देखिए, जैसे जैसे दिल्ली सल्तनत दुर्बल होती जा रही थी वैसे वैसे देश के कई क्षेत्रों में स्वतंत्र प्रादेशिक क्या हो रहे थे, नए राज्यों की स्थापना होती जा रही थी। अभी मैंने आपको इससे चर्चा की कि जब एक ऐसा साम्राज्य पूरे भारत को कंट्रोल कर पाएगा, अगर ऐसा नहीं रहेगा तो फिर छोटे छोटे राज्यों का शक्तियों का उदय होगा।
दिल्ली सल्तनत के सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में कई अराजकता और अव्यवस्था उत्पन्न हुई और इसी अराजकता और अव्यवस्था के कारण जो दो प्रमुख शहर विकसित हुए, जो दो प्रमुख शहर कहिए या उस साम्राज्य जिसकी बात की जाए, एक इसमें विजयनगर विकसित हुआ और इसमें बहमनी विकसित हुआ। तो आज के इस कक्षा में, आज के इस इंपॉर्टेंट टॉपिक में हमें विजयनगर साम्राज्य की बात करनी है। जिस विजयनगर साम्राज्य को किसने स्थापित किया? इसको स्थापित किया हरिहर और बुक्का नामक दो भाइयों ने। और कहां पर? भारत के दक्षिणी पश्चिमी तट पर। मतलब मान लीजिए अगर ये भारतवर्ष का ये नक्शा है नीचे का, तो ये दक्षिणी पश्चिमी तट कर्नाटक का जो भाग है, इस भाग में इन्होंने क्या किया, इस नए साम्राज्य की स्थापना की। अब ये जो हरिहर और बुक्का थे वो पहले कंपली में अधिकारी थे। जो कंपली राज्य था कर्नाटक में, कंपली जो शासन चल रहा था वहां पे अधिकारी थे। तो मोहम्मद बिन तुगलक ने जब कंपली को जीता तो इनको क्या किया, दिल्ली ले जाया गया हरिहर और बुक्का को। और जब दिल्ली ले जाया गया तो उन्हें फिर मुस्लिम धर्म में कन्वर्ट कर दिया गया कि आप मुसलमान या इस्लाम धर्म को कबूल कर लीजिए। और बाद में फिर क्या हुआ, ये वहां पर एक अधिकारी के रूप में वहां भी कार्य करने लगे। अब रोचक कहानी आगे बढ़ती है। फिर क्या हुआ, कंपिली जहां से इन्हें पकड़ के ले जाया गया था वहां पर फिर विद्रोह हुआ और इस विद्रोह को दबाने के लिए फिर इन्हें वहां भेजा गया कि जाइए आप उस विद्रोह को दबाइए और ठीक करिए। लेकिन यहां पर आके थोड़ी कहानी उल्टी हो गई। जब मुगल सेनापति ने इनको दक्षिण में भेज दिया तो हरिहर और बुक्का सेनाओं के साथ कंपिली आ गए और उन्होंने कंपिली में विद्रोह का दमन कर दिया। अब क्या हुआ, 1336 में हरिहर ने हस्तिनावती राज्य की नींव डाल दी। वहीं पे हुआ क्या कि वहां पर एक संत मिले इन्हें और उस संत ने इन्हें फिर प्रभावित किया और वो क्या किया, हरिहर और बुक्का फिर हिंदू धर्म में कन्वर्ट हो गए। जब हिंदू धर्म में कन्वर्ट हो गए फिर उन्होंने लगा कि नहीं, हमें अपना शासन वापस लेना है और उन्होंने फिर यहां पर क्या किया, हस्तिनावती या जिसको आज हम हम्पी कहते हैं, ये बेहद इंपॉर्टेंट कर्नाटक में जगह है जो राजनीतिक रूप से भी एक्टिव रहता है, काफी इसका नाम आता है अक्सर। इसके अलावा ये ऐतिहासिक रूप से ये जगह बहुत ही महत्वपूर्ण मानी जाती है और विजयनगर साम्राज्य की जब भी बात आती है तो उसके एक तरह से कह सकते हैं प्रतिनिधित्व या उसके अवशेषों के रूप में आज भी हम्पी में जो चीजें पाई जाती हैं, हम्पी जो जगह है उसे महत्वपूर्ण माना जाता है। तो हस्तिनावती राज्य की नींव डाली और इस वर्ष में उसे विजयनगर नाम नवीन नगर बसाया, जो कालांतर में विशाल विजयनगर साम्राज्य बन गया। तो हस्तिनावती साम्राज्य बनाया, विजयनगर एक जगह बनाया और उस विजयनगर के नाम पर विजयनगर साम्राज्य स्थापित हो गया। तो अब इस विजयनगर साम्राज्य में वो कौन कौन से इंपॉर्टेंट राजवंश रहे हैं, इसकी चर्चा हम आज थोड़ी करेंगे, जिसकी चर्चा मैंने थोड़ी सी आपको की भी थी कि सबसे पहले इसमें कौन सा वंश रहा, संगम वंश रहा। और इस संगम वंश में जो प्रमुख राजा थे वो इनकी यहां पर एक सूची भी मैंने आपसे डिस्कस की थी। अब ये जो संगम वंश है ये विजयनगर साम्राज्य का सबसे पहला विस्तृत वंश बना, सबसे पहला विस्तृत साम्राज्य बना। और हरिहर और बुक्का का वंश उनके पिता के नाम पर रखा गया। मैंने आपको शुरू में बताया कि हरिहर और बुक्का के पिताजी का नाम संगम था, इसलिए इसका नाम संगम राजवंश रखा गया। हरिहर प्रथम कब आए? 1336 से 1356 तक, और इसी 1336 से विजयनगर साम्राज्य की स्थापना भी मानी जाती है। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा आप। तो उनके उनके पिता के नाम पर संगम राजवंश कहलाया और हरिहर प्रथम क्या हुए, प्रथम शासक बने। उसकी पहली राजधानी अनेंगोदी था, लेकिन बाद में उसने विजयनगर को अपनी राजधानी बनाया। तो पहले उसने कहां बनाया, जब हस्तिनावती बनाया तो उन्होंने क्या बनाया, अनेगोदी, है ना। मैंने अभी आपसे चर्चा की कि पहले उन्होंने हस्तिनावती बनाया, बाद में विजयनगर साम्राज्य के नाम से जाना जाने लगा। तो पहले उसकी राजधानी अनेगोंदी था, लेकिन बाद में फिर उसे विजयनगर उन्होंने अपनी राजधानी बनाई। हरिहर एक योग्य शासक सिद्ध हुआ। जाहिर सी बात है, योग्य शासक सिद्ध होने का मतलब कि एक ऐसा व्यक्ति जिसने मुगल साम्राज्य के खिलाफ एक तरह का बगावत करके नई स्थापना की, राज्य की नई संस्था, नई साम्राज्य की स्थापना की और उसको आगे बढ़ाने में भी सक्षम रहा। तो इस लहजे से वो एक क्या हुआ, एक योग्य शासक बना और आगे ये साम्राज्य चलता रहा। उसने बादामी, ध्यान से समझिएगा, ये आता है उसके अचीवमेंट्स में, तो उसने बादामी, उदयगिरी, गूटी के दुर्गों को दृढ़ किया और कृषि की उन्नति का प्रयत्न किया तथा एक व्यवस्थित शासन स्थापित किया। बिल्कुल ठीक बात। उसने क्या किया, जो दुर्ग है, किसी भी शासन व्यवस्था में दुर्ग और किलों का इंपॉर्टेंट महत्व रहा है, तो उसने बादामी, उदयगिरी और गूटी के जो दुर्ग थे उनको मजबूत किया और उसे पता था कि आर्थिक रूप से जब तक हम साम्राज्य का विकास नहीं करेंगे तब तक साम्राज्य ठीक से फैलेगा नहीं। तो उसने फिर कृषि के विकास पर महत्वपूर्ण रूप से ध्यान दिया। उसने होयसल राज्य को अपने राज्य में मिलाने में सफलता प्राप्त की और उसके पश्चात कदम्ब राज्य को जीता और मदुरा के सुल्तान को भी, मानी मदुरई जिसे कहते हैं, उसको भी विजित किया। तो अगर उसके आप अचीवमेंट्स में अगर आप काउंट करेंगे राजनीतिक में, तो होयसल, ठीक है, एक तो होयसल राज को उन्होंने अपने में मिलाया, उसके बाद कदम्ब और फिर मदुरई, इन राज्यों को उन्होंने क्या किया, अपने कालखंड में स्थापित किया, अपने कालखंड में इसमें शामिल किया और वहां से फिर क्या हुआ, वहां से राज्य साम्राज्य आगे बढ़ा। उसने अपने राज्य में एक श्रेष्ठ शासन स्थापित किया जो अंत तक विजयनगर राज्य के शासन का आधार बना रहा और 1356 में हरिहर की मृत्यु हो गई। ठीक, तो जो चीज की उसने एक इंपॉर्टेंट शासन व्यवस्था, एक इंपॉर्टेंट साम्राज्य की उसने नींव डाली, उस नींव को फिर आगे बढ़ाते हुए आगे राजाओं ने, बुक्का ने, फिर हरिहर प्रथम ने आगे बढ़ाया और एक ऐसे साम्राज्य की उसने स्थापना कर दी जिसका स्वरूप हरिहर ने बना दिया। उन्होंने दुर्गों और किलों को मजबूत कर दिया, उन्होंने कृषि व्यवस्था जो कि उनके आर्थिक पक्ष को मजबूत करेगी उसको सुदृढ़ कर लिया। इसके अलावा उन्होंने होयसल, कदम्ब और मदुरई जैसे शासकों पर विजय हासिल की और एक विधिवत साम्राज्य स्थापित करने के बाद 1356 ईस्वी में उनकी क्या हो गई, मृत्यु हो गई। तो अब ये कहानी थी हरिहर जी की। आगे आता है इसका पुत्र, इसका भाई बुक्का। तो 1356 में हरिहर की मृत्यु के उपरांत उसका भाई बुक्का 1356 से 1377 तक विजयनगर के सिंहासन पर बैठा। ठीक बात है।
तो अब बुक्का ने अपने शासनकाल में शासन का केंद्रीयकरण किया। केंद्रीकरण, देखिए शासन व्यवस्था दो तरह से चलती है, एक केंद्रीकृत व्यवस्था, एक विकेंद्रीकृत व्यवस्था। विकेंद्रीकृत में क्या होता है कि अलग अलग राज्य बटे हुए हैं और सबके पास अपन शासन शक्ति है, सब थोड़ा बहुत अपने राज्य अपने हिसाब से चल रहे हैं। केंद्रीकरण का मतलब होता है जब आप सब कुछ अपने हाथ में, अपने कंट्रोल में लेंगे। और उस समय राजा के शासनकाल में केंद्रीकरण प्रमुख विशेषता हुआ करती थी, जहां पर राजा के हाथ में सब कुछ होगा, जो प्रमुख शासन उसके हाथ में सब कुछ होगा, वो सबको आसानी से शक्ति या विकेंद्रित डिसेंट्रलाइज पावर नहीं करेगा। तो इसने उसी चीज को क्या किया, केंद्रीकृत किया, केंद्रीकरण किया और तमिलनाडु राज्य को विजयनगर राज्य में सम्मिलित किया। ये बहुत बड़ी अचीवमेंट थी, क्योंकि ये कर्नाटक के आसपास तक था अभी पूरा, और जब तमिलनाडु को भी पूरा उन्होंने अपने राज्य में शामिल कर लिया तो एक ये बड़ा साम्राज्य बनकर उभरा। उसने वारंगल के राजा के साथ समझौता करके बहमनी शासक मुहम्मद शाह प्रथम पर दबाव डाला। मैंने आपसे शुरू में चर्चा की कि विजयनगर और बहमनी दो शासनकाल उस समय आगे बढ़ रहे थे, तो इसने बहमनी के शासक पर दबाव डाला और कृष्णा तुंगभद्रा दोआब की मांग की। कृष्णा और तुंगभद्रा दो नदियां उस क्षेत्र में बहती हैं, और दोआब क्या होता है, जो उस क्षेत्र के आसपास की जमीनें रहती हैं बीच में किनारे, है ना, जहां पर जो बाढ़ क्षेत्र से भी सिंचित होती हैं, तो उस दोआब की मांग की कि भाई ये इस बीच के जो क्षेत्र हैं इन्हें हमें चाहिए। बुक्का की सबसे महान विजय मदुरा राज्य की थी, जिसके कारण उसका राज्य सुदूर दक्षिण के रामेश्वरम तक फैल गया। तो कर्नाटक से लेकर, यानी आप देख सकते हैं कि यहां से लेकर और पूरा रामेश्वरम तक पूरा राज्य क्या हुआ, ये फैल गया इनका। ठीक है, इस प्रकार बुक्का ने हरिहर से जो राज्य उसको मिला था उसको और विस्तृत किया। बुक्का के बारे में आप ये भी समझ लीजिए कि क्या था, वह एक योग्य शासक था, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। धार्मिक दृष्टि से उसने हिंदू धर्म की सुरक्षा का दावा किया और वेद मार्ग प्रतिष्ठापक की उपाधि ग्रहण की। ध्यान रखिएगा, किसकी उपाधि ग्रहण की, वेद मार्ग प्रतिष्ठापक। ठीक है, इस नामों को आप यहां नोट डाउन कर सकते हैं, वेद मार्ग प्रतिष्ठापक। ठीक है, इसीलिए हिंदू सेंटिमेंट्स में विश्वास रखने वाले ज्यादातर लोग जो विजयनगर साम्राज्य या बुक्का है, इनको बड़े अपने आदर्श के रूप में भी मानते हैं। तो हिंदू धर्म को इन्होंने क्या किया, और ज्यादा आगे प्रतिष्ठित करने का प्रयास किया। और ये मत भूलिए कि मैंने आपसे प्रीवियस चैप्टर में डिस्कस किया कि इस समय भक्ति आंदोलन भी पूरे भारत में फैल रहा था। मैंने आपसे ये भी चर्चा की थी कि जितने शासक हो रहे थे वो प्रयास ये कर रहे थे कि इन भक्ति मार्ग के संतों को अपने साथ, अपनी आइडियोलॉजी के साथ मिलाकर रखा जाए, ताकि जो वैलिडिटी है, जो आधिकारिकता है, जो वैधता है उनके शासन की, वो ज्यादा बेहतर बनी रहे। मैंने आपसे भी चर्चा किया था कि जैसे जो दक्षिण में अलवार नयनार संत थे, उनको भी जैसे चोल चालुक्य राजा हुए तो उन्होंने नयनार संतों के आसपास अपना पूरा वो बनाकर रखा, वैष्णव संप्रदाय को भी बनाकर रखा। तो इसी क्रम में जो ये बुक्का था, इसने वेद मार्ग प्रतिष्ठापक की उपाधि ग्रहण की और 1377 में फिर बुक्का की भी मृत्यु हो गई। तो हरिहर प्रथम, बुक्का, इससे आगे जब हम बढ़ेंगे तो 1377 में बुक्का की मृत्यु के बाद उसका पुत्र हरिहर द्वितीय, जिसकी मैं चर्चा आपसे कर रहा था, हरिहर द्वितीय सिंहासन पर आसीन हुआ और इसने बड़ा इंपॉर्टेंट टाइटल ग्रहण किया, कौन सा, महाराजा धीराज।
महाराजा धीराज। ये क्वेश्चन पूछता है कि विजयनगर संप्रदाय में साम्राज्य में महाराजा धीराज की उपाधि किसने ग्रहण की? तो महाराजा धीराज की उपाधि ग्रहण की थी हरिहर द्वितीय ने, और बुक्का ने ग्रहण किया था वेद मार्ग प्रतिष्ठापक की उपाधि। ठीक है जी, इसमें तो कोई समस्या नहीं आएगी। अच्छा, उसने कनारा, मैसूर, त्रिचनापल्ली और कांची आदि प्रदेशों को जीता और श्रीलंका के राजा से राजस्व वसूल किया। तो अब आप देखिए, जो साम्राज्य संगम डायनास्टी, ये संगम वंश का था, वो यहां से यहां तक आया और श्रीलंका तक पर उसने क्या किया, अपना प्रभुत्व जमाने का प्रयास किया। तो एक पूरे दक्षिण भारत तक ये विजयनगर साम्राज्य फैल रहा था, मैसूर, त्रिचनापल्ली, कांची, हर जगह, और श्रीलंका के राजा से राजस्व यानी टैक्स वसूला। बहमनी राज्य से उसका संघर्ष छिड़ा जो दीर्घकाल तक चलता रहा। तो ये हमेशा ध्यान में रखिएगा कि बहमनी और विजयनगर साम्राज्य का आपस में संघर्ष चल रहा था, ये संघर्ष हमेशा चलता रहता था और उसके जो आपस के मतभेद थे वो भी समय समय पर दिखाई पड़ते थे। 1404 में हरिहर द्वितीय की मृत्यु हो गई। ठीक है, 1336 से हम पहुंचे, 1377 तक पहुंचे, यहां से फिर 1404 तक हम आ गए। ठीक है, 1404 में हरिहर द्वितीय की मृत्यु के बाद उसके पुत्रों में संघर्ष हुआ और विरूपाक्ष प्रथम जो था, ये बुक्का द्वितीय ने क्रमशः सिंहासन प्राप्त किया, परंतु अंत में देवराय प्रथम विजयनगर का शासक बना। ठीक है, तो विरूपाक्ष प्रथम को थोड़ा सिंहासन प्राप्त हुआ, लेकिन जो देवराय प्रथम है 1406 में, वो इंपॉर्टेंट एक शासक दिखाई पड़ा और वो जो है देवराय प्रथम ये महत्वपूर्ण शासक बनकर विजयनगर साम्राज्य का, संगम साम्राज्य का बन रहा। इसके शासनकाल में बहमनी ने विजयनगर पर आक्रमण कर दिया, परंतु कोई विशेष लाभ प्राप्त नहीं कर सके। देखिए, जब तक हरिहर और बुक्का जैसे शासक थे तब तक तो बहमनी ने कभी आक्रमण भी नहीं कर पाए, लेकिन देवराय प्रथम आने पर बहमनी ने आक्रमण किया, लेकिन बहुत ज्यादा उससे कोई नुकसान विजयनगर साम्राज्य को नहीं हुआ। 1422 में क्या हुआ, देवराय प्रथम की भी मृत्यु हो गई और उसका पुत्र रामचंद्र सिंहासन पर बैठा, पर वो बहुत कम समय के लिए शासन किया। इसलिए मैंने यहाँ पर रामचंद्र को बहुत इंक्लूड नहीं किया, चाहे तो यहाँ बीच में कर भी सकते हैं रामचंद्र प्रथम। ठीक है, रामचंद्र, लेकिन ये कोई बहुत विशेष शासक के रूप में नहीं उभर पाया था। 1430 में विजयनगर के राज सिंहासन पर वह आसन हुआ था और एक योग्य और सफल शासक था, लेकिन बहुत ज्यादा इतिहास इसके बारे में नहीं है। इसके शासनकाल में इटली का यात्री निकोला दे कांति, ईरान का राजदूत अब्दुल रज्जाक विजयनगर आए। ये इंपॉर्टेंट है, ये थोड़ा सा आप देख सकते हैं कि रामचंद्र प्रथम के समय जो ये इटली के यात्री निकोला दे कांति हैं और जो राजदूत अब्दुल रज्जाक, ये क्वेश्चन पूछ देता है, अक्सर ये क्वेश्चन पूछता है कि किसके काल में कौन सा शासक भारत आया था, है ना। जैसे पिछले हमने यात्रियों के नजरिए से जब चैप्टर पढ़ा तो हमने देखा इब्न बतूता, मोहम्मद बिन तुगलक, है ना, और इस तरह के, जैसे हमने देखा कि जो बर्नियर थे वो कैसे शाहजहां के काल में आए और कैसे वो दारा शिकोह के साथ रहे, अलबरूनी का हमने देखा। तो यहाँ पर भी देख सकते हैं कि इटली का यात्री जो निकोला दे कांति था और ईरान का जो राजदूत अब्दुल रज्जाक था, वो विजयनगर काल में रामचंद्र प्रथम के समय ही आया था।
इन यात्रियों ने विजयनगर की राजधानी के सौंदर्य के बारे में और जनता के वैभव के बारे में लिखा है। यानी एक चीज कंफर्म हो जाती है कि उस समय जनता जो थी वो खुशहाल थी, वैभवशाली थी, उसके पास शक्ति, उसके पास अच्छा खासा रहन सहन की अच्छी सारी सोर्सेज उपलब्ध थे। 1446 में देवराय के मृत्यु के बाद विजय, मल्लिकार्जुन और विरूपाक्ष द्वितीय राज सिंहासन पर आसीन हुए। ये हमने एक लिस्ट देख ली। विजय की भी बात आती है। विरूपाक्ष की अयोग्यता उसके पतन का कारण बनी। हाँ, विरूपाक्ष जो रहा वो बहुत ही अयोग्य शासन रहा और धीरे से फिर संगम वंश क्या हो गया, खत्म होने की कगार पर पहुंचा और संगम वंश नीचे आता चला गया। 1485 में उसके एक पुत्र ने उसका वध कर दिया, परंतु उसने अपने छोटे भाई प्रोधा देवराय को सिंहासन में बैठाया। ध्यान दीजिए, प्रोधा देवराय। लेकिन उसके मंत्री नरसिंह सलू, ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहां से नया वंश आ जाएगा। तो ये जो प्रोधा देवराय है, इसका मंत्री था कौन? नरसिंह सलू। इसने क्या किया, उसको अपदस्थ करके सिंहासन पर स्थापना अपना अधिकार कर लिया और यहां से फिर सलू वंश की स्थापना हुई। ठीक है, यानी जो चीज आपको कहां से दिखाई पड़ रही थी, जो चीज आपको संगम वंश से यानी किस हरिहर प्रथम से शुरू हुई, वो फिर क्या हुई, वो सलू वंश पर आकर खत्म होती है। यानी संगम वंश के बाद एक नया वंश स्थापित होता है जिसे हम क्या कहते हैं, सलू वंश का नाम देते हैं। अब आगे देखते हैं, तो यहां से शुरू होती है कहानी सलू वंश की, जो मैंने आपसे चर्चा की थी कि विजयनगर साम्राज्य का जो दूसरा महत्वपूर्ण वंश था 1486 से 1502 तक, वो था सलू वंश। तो संगम वंश हमने देख लिया, हरिहर प्रथम से लेकर और विजय तक, आखिरी में विरूपाक्ष तक, और अब आगे चलेंगे सलू वंश तक। आइए इनको भी देखते हैं। तो 1486 में नरसिंह सलू, वही जो मंत्री था जिसने अपदस्थ कर दिया, विजयनगर में एक नए राजवंश की नींव डाली जिसे सलू वंश के नाम से जाना जाता है। एक योग्य शासक था, ठीक बात। उसने बहमनी सुल्तान तथा उड़ीसा के राजा के साथ युद्ध किया। अच्छा, मैंने बार बार आपसे चर्चा की कि विजयनगर और बहमनी का आपस में संघर्ष चल रहा था, तो उस बहमनी से फिर इस नरसिंह ने भी क्या किया, युद्ध किया और उड़ीसा के राजा के साथ युद्ध करके अपने खोए हुए प्रांतों को वापस पाने का प्रयास किया, लेकिन सफल नहीं हो पाया और 1491 में उसकी मृत्यु हो गई। तो इसके प्रमुख रूप से आप ये समझ लीजिएगा कि जो नरसिंह सलू था, इसने सलू राजवंश की स्थापना की और 1491 में इनकी मृत्यु हो गई। उसने अपने सेनापति नरस नायक को संरक्षक नियुक्त किया कि भाई आप मेरे इस राज्य की देखभाल करिए, और 1503 में नरस नायक की मृत्यु हो गई। इसके पश्चात उसके पुत्र वीर सिंह तिम्मा, ये नाम ध्यान रखिएगा, सलू के पुत्र वीर सिंह तिम्मा का वध करवा दिया और 1505 में स्वयं सिंहासन पर अधिकार करके तलो राजवंश की नींव डाली। तो 1503 में जो नरस नायक की मृत्यु हो गई, तो इसके पश्चात उसके पुत्र का क्या किया, नरसिंह ने तिम्मा का वध करवा दिया और स्वयं क्या किया, तलु राजवंश की नींव डाली। तो जो सलू राजवंश की नींव शुरू हो गई थी, किससे शुरू हो गई थी, वो शुरू हो गई थी किससे, नरसिंह सलू से। वो अब कहां पर चली गई, तलु वंश की चली गई। मैंने चर्चा की ना कि तीन राज्य, तो एक सलू एक तुलु, ये बल्कि तुलु है, ठीक है। तुलु वंश की स्थापना यहां से शुरू हुई और तुलु वंश की स्थापना के साथ क्या हुआ, एक नया वंश देखने को मिला विजयनगर साम्राज्य में। तो आइए इस नए वंश के बारे में थोड़ी सी डिस्क्रिप्शन करते हैं। अब तुलु राजवंश 1505 से 1570 तक चलता है। 1505 ईस्वी में वीर सिंह ने विजयनगर में एक नए राजवंश की नींव डाली जो तुलु वंश के नाम से जाना जाता है। किस नाम से? तुलु वंश के नाम से जाना जाता है। वीर नरसिंह ने जिस तरीके से शासन सत्ता हासिल की, इसके परिणाम स्वरूप उसके विरुद्ध असंतोष फैल गया। जाहिर सी बात है, अभी मैंने आपको बताया कि वध करवाकर सत्ता हासिल किया था और इसलिए क्या हुआ, एक तरह का विरुद्ध उसके आक्रोश लोगों में था और संपूर्ण शासन में आंतरिक विद्रोह और बाहरी आक्रमण दोनों चीजें सक्रिय थी। तो बाहरी आक्रमण तो बहमनी राज्य और इन लोगों से तो खतरा बना ही रहता था, अंदर भी इस तुलु राजवंश में एक तरह का हमेशा विद्रोह की भावना बनी रहती थी। और ये समस्याएं, ये जो साम्राज्य में उथल पुथल था, ये जो पूरे शासन में एक तरह का एक घबराहट और समस्या थी, ये तब तक चलती रही जब तक कृष्णदेव राय प्रथम आए नहीं, और कृष्णदेव राय ने फिर यहां पर काफी चीजें ठीक की। तो अपने 4 वर्ष के शासनकाल में वह इन्हीं विद्रोह और आक्रमण का सामना करता रहा, जो तुलु शासक था। और 1509 में उसकी मृत्यु हो जाती है और तब पटल पर आते हैं कौन? कृष्णदेव राय, जो सबसे एक तरह से कह सकते हैं कुशल, सबसे योग्य और सबसे महान शासक के रूप में उभरते हुए दिखाई पड़ते हैं। तो एक चीज आप कंफर्म समझ लीजिएगा कि विजयनगर साम्राज्य संगम वंश, सुलु वंश और तुलु वंश और अंत में आते हैं कृष्णदेव राय। तो 1509 में वीर नरसिंह की मृत्यु के उपरांत उसका छोटा भाई कृष्णदेव राय विजयनगर के राज सिंहासन पर आसीन हुआ, ठीक। और ये एक तरह से आप इसको तुलु वंश से ही आप इनको रिलेट करके देखेंगे, क्योंकि उसके मृत्यु, छोटे भाई की मृत्यु, उसके मृत्यु के बाद छोटे भाई ये रहे हैं। कृष्णदेव राय विजयनगर के महानतम शासन रहे। अगर आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाए कि कृष्ण जैसे महानतम शासन कौन रहा, एक तरह से कह सकते हैं विजयनगर साम्राज्य का, तो इसमें आप किसका नाम देंगे? इसमें आप कृष्णदेव राय का नाम दे सकते हैं, जो महानतम शासक बनकर उभरा विजयनगर साम्राज्य का। अब ये महानतम शासक बनकर क्यों उभरा, इसमें 2-3 नीतियां थी। एक तो साम्राज्य विस्तार या साम्राज्य को मजबूत बनाए रखने में महत्वपूर्ण योगदान रहा। उसके बाद जो शासन व्यवस्था की विशेषताएं थी वो भी बड़ी प्रमुख थी। बहुत सारी नई चीजों की नींव डाली गई जो बहुत महत्वपूर्ण है, उसकी चर्चा हम एक एक कर करेंगे। इनके शासन काल में जो राज्य का ऐश्वर्य था, यानी कि जो धन धान्य संपदा संपन्नता थी, वो बहुत विशेष रूप से रहती थी और शक्ति भी एकदम चरम सीमा पर पहुंच गई, यानी पावरफुल बहुत हो गया ये साम्राज्य। अपने शासनकाल में कई सैन्य सफलताएं प्राप्त की। मैंने अब चर्चा की कि किसी भी शासनकाल में शासक का महानतम शासक बनने के लिए ये आवश्यक होता है कि सैन्य सफलताएं मिले। सैन्य सफलता मतलब राज्यों को हराना, अपने राज्यों को आक्रमण से बचाना, ये बहुत प्रमुख देखा जा रहा था।
सिंहासन पर आसीन होने के बाद कृष्णदेव राय ने सबसे पहले अपने अनेक विद्रोही सामंतों का दमन किया। विद्रोह, देखो सामंत कौन होते थे? उसी राज्य में बड़े बड़े पोस्ट दिए जाते थे जो एक तरह से आप कह सकते हैं जमींदारी जैसा पोस्ट होता था और जिनके पास बहुत पावर रहती थी। तो वो मैंने अभी चर्चा की थी कि तलु वंश के आने के बाद ही विद्रोह अंदर बहुत सारा पनप रहा था। तो पहले तो उन्होंने उन सामंतों को चुन चुन के हटाया जो उनको विद्रोह करते हुए दिखाई दे रहे थे। उसके बाद बहमनी राज्य, उड़ीसा राज्य और पुर्तगाली की बढ़ती हुई शक्ति को और अपना ध्यान केंद्रित किया। अब मत भूलिए कि आप 16वीं शताब्दी में आ चुके हैं और पुर्तगाली सबसे पहला भारत में 1498 में वास्को डी गामा आया था और उसके बाद पुर्तगाली लोग भी भारत आने लगे और पुर्तगालियों ने आकर कई जगह लड़ाइयां लड़नी शुरू की। फिर फ्रेंच पुर्तगाली, फिर ब्रिटिश पुर्तगाल, सब में आपस में संघर्ष भी चल रहा था और इनका संघर्ष यहाँ के जो लोकल राजा थे उन राजाओं से भी चल रहा था। तो इसके शिकार, इसका चुनौती विजयनगर साम्राज्य को भी था पुर्तगालियों से। तो उन्होंने उड़ीसा के, जिनसे अपना राज्य वापस पाने की कोशिश की थी पहले विजयनगर ने, उड़ीसा से भी लड़ाई लड़ी, बहमनियों से भी लड़ाई लड़ी और पुर्तगालियों से भी लड़ाई लड़ी। तो तीन तीन फ्रंट पर अपने राज्य को और बड़ा करने के लिए और बचाने के लिए ये लड़ाई लड़ रहे थे। कृष्णदेव राय के राज सिंहासन पर बैठते ही बहमनी के शासन महमूद शाह ने अपने समर्थकों सहित विजयनगर के विरुद्ध क्या किया, एक जिहाद या धर्मयुद्ध घोषित किया और विजयनगर पर आक्रमण कर दिया। बहमनी शासक जो था वो मुस्लिम शासनकाल चल रहा था, यहाँ पर हिंदू शासनकाल चल रहा था। और बहमनी के जो शासक और मैंने आपसे चर्चा की कि विजयनगर के बीच में हमेशा टकराव था। तो जब कृष्णदेव राय आए तो वहां पर फिर महमूद शाह ने क्या किया, एक जिहाद युद्ध या आक्रमण युद्ध इनके खिलाफ छेड़ा। कृष्णदेव राय ने उसकी सेना को परास्त करके उसका पीछा किया और बीजापुर का सुल्तान यूसुफ आदिल खां मारा गया। ये क्वेश्चन बहुत पूछता है कि बीजापुर का सुल्तान किस शासनकाल, किस राजा के आक्रमण के बाद मारा गया, तो वो आता है कौन, कृष्णदेव राय। तो बीजापुर तक पीछा किया और जो यहाँ का सुल्तान था यूसुफ आदिल शाह, वो मारा गया कृष्णदेव राय के हाथों। कृष्णदेव राय ने इस स्थिति का लाभ उठाकर 1512 में रायचूर का किला तथा कृष्ण तुंगभद्रा दोआब, ये ध्यान रखिए ये वही कृष्ण तुंगभद्रा दोआब है जो हरिहर बुक्का सभी जो राजा थे वो मांग करते आ रहे थे कि हमें ये चाहिए। तो कृष्ण तुंगभद्रा दोआब पर अधिकार कर लिया और बीदर के किले को भी जीत लिया। बहुत इंपॉर्टेंट। तो कृष्णदेव राय के अचीवमेंट्स में अगर आप लिखेंगे तो दो तीन चीजें बहुत इंपॉर्टेंट लिख सकते हैं। एक तो आप लिख सकते हैं कि सैन्य सफलताएं, सैन्य सफलताएं। अब इन सैन्य सफलताओं में आप क्या क्या लिख सकते हैं, तो उन्होंने पहले तो उड़ीसा, बहमनी और पुर्तगाली, इन तीनों से युद्ध लड़ा। ठीक है, इसकी चर्चा भी हमने की थी, मैं बार बार पॉइंट्स लिखता रहता हूं ताकि आपको फिर से रिवीजन होता रहे। उसके बाद उन्होंने क्या किया, बीजापुर के सुल्तान की हत्या, बीजापुर के सुल्तान की हत्या यानी कि आदिल खां सुल्तान की हत्या। उसके बाद कृष्ण तुंगभद्रा दोआब पर विजय, कृष्णा तुंगभद्रा दोआब, ये भी अपने अंतर्गत इस पर अधिकार कर लिया। और क्या किया इन्होंने, बीदर का किला भी जीत लिया, है ना, बीदर का किला उन्होंने क्या कर लिया, अधिकार प्राप्त कर लिया, ठीक है। और जो आक्रमण किया था इससे पहले, एक तरह से कह सकते हैं कि जो बहमनी शासक किसने, महमूद शाह ने, इसको भी उसने पराजित किया था। तो कई सैन्य सफलताएं थी जो उनके हिस्से में आती है कृष्णदेव राय के, और इसीलिए कृष्णदेव राय को एक बहुत ही सफल योग्य शासक माना जाता है पूरे विजयनगर साम्राज्य का, ठीक है। तो बीदर का किला भी जीत लिया। उसके बाद कृष्णदेव राय ने 1514 में वारंगल पर अधिकार किया। अब जो वारंगल के शासक भी बड़े फेमस थे, मैंने आपको चर्चा की थी कि खास करके जब दिल्ली सल्तनत नहीं थी और उत्तर में कोई बहुत बड़ा शासन नहीं था, तो वारंगल, काकतिया, ये सारे लोग बहुत तेजी से, उदयगिरी के शासक, तो ये तेजी से उभर रहे थे। तो उस वारंगल पे भी इन्होंने अधिकार कर लिया और उड़ीसा के शासक से उदयगिरी तथा कोंडाविल के जिलों को भी विजित किया। देखिए कितना बड़ा साम्राज्य बनाते चले जा रहे हैं। तो इन्होंने क्या किया, सबसे पहले वारंगल, और वारंगल के बाद फिर उन्होंने उदयगिरी और कोंडाविद, इन किलों को भी जीतकर अपने अधिकार क्षेत्र में ले लिया। 1520 में बीजापुर के सुल्तान को परास्त करके गुलमर्गा पर अधिकार कर लिया। गुलबर्गा ये भी इंपॉर्टेंट प्लेस है, देख लीजिए। तो ये जगहों का आप नाम ध्यान रखेंगे, ये आपको पॉइंट्स में दिए जा रहे हैं, इसको आप जरूर अपने माइंड में रखेंगे कि क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो गुलबर्गा पर अधिकार कर लिया, उसने अपने सभी शत्रुओं को परास्त किया और उनके द्वारा छीनी गई विजयनगर की भूमि और किलों को पुनः जीता और साम्राज्य का विस्तार किया। तो एक ऐसा शासक जिसने छीनी हुई क्षेत्रों को भी जीता, नए क्षेत्रों को जीता, पुर्तगालियों को चुनौती दी, बीजापुर के सुल्तान की हत्या की, बहमनी शासक जो बार बार टकराते थे उनको बुरी तरह पराजित किया और इतने बड़े साम्राज्य को आगे बढ़ाया। इसलिए ये सबसे महानतम साम्राज्य राजाओं में इनका नाम आता है। कृष्णदेव राय ने आरंभ में पुर्तगालियों के प्रति तो पहले न्यूट्रल रहे, तटस्थ रहे। कृष्णदेव राय ने इन स्थितियों में पुर्तगालियों के प्रति उदार दृष्टिकोण अपनाया। दूसरी ओर पुर्तगाली भी व्यापार की सुविधा से विजयनगर से मित्रता चाहते थे। अतः कृष्णदेव राय के शासनकाल में विजयनगर और पुर्तगालियों के मध्य मित्रता प्रारंभ हुई और कई पुर्तगाली व्यापारी यात्रियों विजयनगर की यात्रा करने लगे। लेकिन अब पुर्तगालियों की चालाकी बहुत रहती थी, चुनौती हमेशा वो बने रहते थे। तो शुरुआत में तो वो कृष्णदेव राय से एक मित्रता का संबंध रखते थे। और देखो, जब भी अंग्रेज यानी कि जब भी यूरोपीय भारत में आए तो उनकी बड़ी साफ नीति रहती थी। वो नीति यह रहती थी कि जो साम्राज्य या राजा मजबूत है उनके साथ वो पहले मित्रता करते थे। जैसे पहले भारत में भी पहले आए जागीर में, फिर कुछ अकबर के काल में आए तो आकर पैरों में गिर जाते थे, कहते थे कि भाई हमें व्यापार करने की थोड़ी अनुमति दे दीजिए, थोड़ा हम व्यापार करना चाहते हैं। उनको मार के भगाया भी जाता था, फिर बेचारे गिर जाते थे आके।
और धीरे धीरे जब उनकी सैन्य शक्ति मजबूत होने लगती थी तो फिर वो अपना रंग दिखाते थे। तो कृष्णदेव राय वहां पर मजबूत शासक था, इसलिए उसने बहुत ज्यादा इसको चुनौती नहीं दी और थोड़ा सा वो क्या करते थे, थोड़ा सा ये एक प्रयास करते थे कि इनके साथ मित्रवत व्यवहार और व्यापार का व्यवहार बना रहे। तो ये आपको दिखाई पड़ेगा कि पुर्तगालियों के साथ संबंध में भी तो उसने विजयनगर की सेना को असीमित रूप से शक्तिशाली बनाया और अपने साम्राज्य की समस्त राजनीतिक और सैनिक समस्याओं का हल निकाल रखा। तो होता ना, पावर जिसके पास है वो सारी चीजें हैं। तो उसने इतना ज्यादा शक्ति प्रदान कर दिया सेना को, इतना ज्यादा मजबूत कर दिया पूरा पीछे के बैकअप को, कि फिर उससे क्या हुआ कि सारी और समस्याओं का हल निकलता चला गया। और बिना सैनिक मजबूती के, बिना सैन्य मजबूती के तो ये संभव ही नहीं था कि वो बाकी चीजों को जीत पाता। जैसे हमने देखा कि उड़ीसा से लेके और हर बहमनी एम्पायर से लेके सबको चुनौती वो देता हुआ जब नजर आया तो उसकी सैन्य शक्ति तो मजबूत थी ही। वो अपने सैनिकों को व्यक्तिगत रूप से स्नेह और संरक्षण प्रदान करता था। तो ये एक मोराल हाई करने वाली बात होती है। कई कुशल कुशल राजाओं में देखा गया है कि वो अपने सैनिकों से मिलते हैं, जुलते हैं। आज भी लोकतंत्र में भी अगर आप देखें तो आप देखते होंगे आपके प्रधानमंत्री अक्सर दिवाली पर या किसी अन्य त्यौहार पर वो सैनिकों के बीच में जाते हैं। तो ये अफेक्शन पैदा करने का एक तरीका होता है। घायल सैनिकों की चिकित्सा में वह व्यक्तिगत देखभाल करता था और जो युद्ध में अच्छा शौर्य प्रदर्शन करते थे उनको इनाम भी देता था। ये कृष्णदेव राय की आप कह सकते हैं कुशल नेतृत्व या एक विशाल एक सफल राजा होने के पीछे के ये कारण भी थे। एक महान विजेता होने के साथ वो राजनीतिज्ञ और महान प्रशासक भी था, इसमें कोई शक नहीं है। जब तक आप बढ़िया राजनीतिज्ञ नहीं होंगे तब तक आप अलग अलग, अब देखिए एग्जाम्पल आपको दिखाई पड़ रहा है ना कि बाकी बगल के किंगडम से वो लड़ रहा है, एग्रेसिव नीति अपना रहा है, पुर्तगालियों के साथ व्यापार और मित्रवत संबंध भी रख रहा है, और प्रशासक के रूप में कितना मोरल बूस्ट करने के लिए अधिकारियों के पास, सैनिकों के पास स्वयं उपस्थित रह रहा है। So he was a well administrator, he was a good politician, he was overall a very impressive ruler. तो उसके प्रसिद्ध तेलुगु ग्रंथ अमुक्त मलयद से उसके नागरिक प्रशासन के संबंध जानकारियां मिलती हैं। क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है कि अमुक्त मलयद नामक ग्रंथ से किस शासक की जानकारी मिलती है, तो कृष्णदेव राय पर। इस ग्रंथ में अधीनस्थ अधिकारी, मंत्रियों की नियुक्ति, न्याय प्रशासन, विदेशी नीति के संचालन, इन सभी के बारे में बताया गया। तो ये तो हम जब से हिस्ट्री पढ़ रहे हैं तब से हमने एक महत्वपूर्ण स्रोत की चर्चा करते हुए आए और वो है लिटरेरी जो स्रोत है या साहित्यिक स्रोत है। तो उसी साहित्यिक स्रोत में आपको अमुक्त मलयद मिलेगा, जिसमें इसके प्रमुख रूप से शासन व्यवस्था के क्रियाकलाप और तौर तरीकों पर चर्चा की गई है। इसने अपने शासनकाल में केंद्रीय शक्ति को मजबूत बनाया, प्रांतीय नायक और अधिकारियों पर कठोर नियंत्रण स्थापित किया। तो हमने ये देखा भी था कि जो शासन प्रशासन होता था वो कई हिस्सों में बटा होता था। तो उस क्रम में जो प्रांतीय नायक थे, यानी जो स्टेट में अलग अलग जगह विभाजन हुआ था, उनको भी इन्होंने कंट्रोल नियंत्रण दिया था कि कोई विद्रोह ना हो सके, कोई आपसी फूट ना हो सके, और ये एक इसके प्रशासन का हिस्सा था। इसके अलावा जो सामाजिक कार्य था वो भी कृष्णदेव राय ने महत्वपूर्ण रूप से कराया। विजयनगर एम्पायर का आज भी जो नाम लिया जाता है उसमें उसके जो इंफ्रास्ट्रक्चर, आर्ट एंड आर्किटेक्चर भी रहा, इसका भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल आ रहा है। आज भी हम्पी के जगहों पर जो अवशेष मिले हैं, एक रथ आपको अक्सर फोटोज में दिखाई देता होगा, वो अक्सर उसकी चर्चा की जाती है, रथनुमा मंदिर की, ये सारी वहां की विशेषताएं थी। तो अपनी प्रजा के लिए उन्होंने तालाब, नहर निर्माण करके सिंचाई सुविधा का विस्तार नहीं किया, बल्कि मतलब इतना ही नहीं किया बल्कि उसने बंजर और जंगली भूमि को कृषि योग्य बनाने की भी कोशिश की। और ये तो हम हरिहर के समय से देखते आ रहे हैं, कृष्णदेव राय ने भी कृषि को महत्वपूर्ण रूप से भूमिका निभाई, they very well know. और जो भी अगर आप देखते ध्यान से मगधकालीन समय से देखें तो जो भी जो सिविलाइजेशन, मतलब जो भी ये किंगडम्स ग्रो हुए, जिनका विकास अच्छे से हुआ, उसमें एक जो महत्वपूर्ण बात हमेशा दिखाई पड़ रही थी वो ये कि उनकी आर्थिक पक्ष को मजबूत रखते थे और कृषि उसमें सबसे इंपॉर्टेंट रोल अपनाती थी। कृष्णदेव राय का एक महान लोकोपकारी और धर्म सहिष्णु शासक था, यानी लोगों की मदद करने वाला, और धर्म सहिष्णु का मतलब कि रिलीजियस टॉलरेंस, सारे धर्मों को लेकर चलने वाला ये शासक था, ये इसकी बहुत बड़ी विशेषता थी। उसके बिना किसी भेदभाव के अनेक मंदिरों को अनुदान दिया। बारबोसा जो कि यूरोपीय यात्री था, इसका बहुत नाम आता है, ध्यान रखिएगा, ये बार बार इस पूछा था कि बारबोसा किसके कालखंड की बात करता है, तो बारबोसा जिसको एक महान यूरोपीय यात्री था, उसने कृष्णदेव राय के साम्राज्य में जो न्याय के प्रति समानता का व्यवहार था उसकी बहुत प्रशंसा लिखी है। और आप लगभग मध्यकाल में पहुंच चुके हैं, मध्यकाल में ही चल रहे हैं। तो एक इंपॉर्टेंट बात है कि दुनिया भर में कई सारे या उसके उस समय के आसपास और खास करके दिल्ली सल्तनत की बात चली रही थी, तो मुस्लिम शासक और मुसलमानों की स्थिति बन चुकी थी भारत में। तो ऐसे में धार्मिक सहिष्णुता रखने का मतलब यह था कि जाहिर सी बात है दोनों धर्मों को बराबर लेके चलना, न्यायप्रिय रहना। तो बारबोसा ने लिखा कि राजा इतनी आजादी देता था कि कोई भी व्यक्ति अपने इच्छा अनुसार कहीं भी आ जा सकता है और धर्म के अनुसार जीवन व्यतीत कर सकता है। तो आज ही भारतीय संविधान में जो आपको रिलीजियस फ्रीडम मिला हुआ है वो उस समय भी ये देने का प्रयास कृष्णदेव राय करता था। और इसीलिए विजयनगर साम्राज्य का मैंने आपसे शुरू में बताया कि हिंदू सेंटिमेंट्स में विश्वास रखने वाले लोग इसकी प्रशंसा करते हैं और इस पर गर्व महसूस करते हैं। उसे उसके लिए कोई नाराजगी नहीं झेलनी पड़ती थी, न मतलब धार्मिक चीजें मानने के लिए, और न यह जानकारी हासिल करने की कोशिश की जाती थी कि वह ईसाई है कि यहूदी है कि मूर है या नास्तिक है। और निश्चित तौर पर केवल मुसलमान ही नहीं, अब तो ईसाई और पुर्तगालियों का, फ्रांसीसियों का धीरे धीरे सबका आगमन होने लगा था, तो वो लोग भी अब आ रहे थे भारत में। तो सफल प्रशासक होने के साथ साथ कृष्णदेव राय एक महान विद्वान, साहित्य प्रेमी, कला संरक्षक भी था। तो कंप्लीट मैन he was. वह विद्वानों का आदर करता था, स्वयं तेलुगु और संस्कृत विद्वान का लेखक था। तो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है किस किस भाषा में वो लिखते थे या विद्वान थे। कृष्णदेव राय ने कला के क्षेत्र में भी उल्लेखनीय कार्य किए। उसने अपनी मां के नाम पर विजयनगर के समीप नगलपुरम एक उपनगर है वो बसाया, जिसमें उसने अनेक अन्य भवनों और मंदिरों का निर्माण कराया। तो एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कृष्णदेव राय ने कौन सा उपनगर बनाया था, तो नगलपुरम।
इस प्रकार उपलब्धियों की दृष्टि से कृष्णदेव राय का शासनकाल दक्षिण भारत के इतिहास में एक महत्वपूर्ण युग माना जा सकता है, इसमें कोई दो राय नहीं है। तो हमने जो पूरी कहानी शुरू की, यानी कि जिसमें हम देख रहे थे कि आपका ये विजयनगर अंपायर, उसमें हमने शुरू में देख लिया संगम, शुलू, तलु, और लास्ट में कृष्णदेव राय आते हैं। और कृष्णदेव राय जो हरिहर और बुक्का ने शुरू किया था पूरे कहानी को, उसको चरम पर पहुंचाया। विजयनगर उत्कर्ष का अगर आप काल कहें तो कृष्णदेव राय रहा, जो एक अच्छा प्रशासक, जो एक अच्छा राजनीतिज्ञ, जो कला प्रेमी, जो साहित्य प्रेमी भी था, जो वैदेशिक संबंध अच्छा रखता था, अर्थव्यवस्था को सुदृढ़ करने के लिए कृषि को मजबूत बनाता था, ये सारी चीजें, धार्मिक सहिष्णु व्यक्ति था। तो ये सारी चीजें कृष्णदेव राय और विजयनगर एम्पायर में देखा जा रहा था। ठीक है जी, चलिए अब विजयनगर एम्पायर में अब कृष्णदेव राय के बाद की स्थिति क्या बनती है, जरा इसको भी देख लेते हैं। तो 1529 में कृष्णदेव राय की मृत्यु के बाद उसका भाई अच्युत राय क्या बना, विजयनगर राज पर क्या हुआ, आसीन हुआ। ठीक है, ये विजयनगर के राज पर अच्युत राय आसीन हुआ, सिंहासन पर आसीन हुआ, परंतु एक दुर्बल शासक सिद्ध हुआ और उसके शासनकाल में दरबार में प्रतिद्वंदी गुट खड़े हुए और केंद्रीय सत्ता कमजोर हो गई। मैंने अभी कुछ देर पहले देखा था कि हमने देखा कि प्रांतीय जो नायक थे, प्रांत में जो चीजें कंट्रोल करने वाले लोग थे, उस पर कठोर नियंत्रण कृष्णदेव राय का था। ये नियंत्रण अब नहीं रह पाया और जो केंद्रीय सत्ता थी जहां से राजा शासन करता था वो अब कमजोर होने लगा। ठीक है, अच्युत राय के समय। और उसके पश्चात उसका भतीजा सदाशिव राय ये विजयनगर के राज सिंहासन पर आसीन हुआ, परंतु उसके शासनकाल में राज्य की वास्तविक शक्ति उनके प्रधानमंत्री समुदाय के राम राय के हाथ में चली गई और जो पावर उसके पास रहनी चाहिए वो पावर अब धीरे धीरे जो उनके प्रधानमंत्री थे वहां चली गई और खिसकने लगा मामला। फिर 23 जनवरी 1565 को ऐतिहासिक युद्ध संयुक्त मोर्चा और विजयनगर के मध्य लड़ा गया, जिसे तालीकोट का युद्ध कहा जाता है। यह बहुत महत्वपूर्ण बात है, ध्यान रखिएगा। तो यह एक इंपॉर्टेंट युद्ध हुआ, तालीकट का युद्ध, तालीकोट का युद्ध कब हुआ? और ये तालीकोट का युद्ध हुआ 23 जनवरी 1565। इसे राक्षसी तांगड़ी के युद्ध के नाम से भी जाना जाता है। मतलब जब ये मोर्चा शुरू हो गया, जब ये लड़ाई करने का, जब ये खींचतान शुरू हो गई पद को लेकर, तो फिर ये लड़ाई शुरू हुई और युद्ध में संयुक्त मोर्चे की सेनाओं ने विजयनगर को करारी शिकस्त दे दी। तो कई वो सेनाएं जिनको विजयनगर चैलेंज किया करता था, उन्होंने क्या किया, एक संयुक्त मोर्चा बनाकर, जैसे पॉलिटिक्स में होता है, उन्होंने एक कोलिशन, एक गठबंधन बनाकर लड़ाई लड़ी विजयनगर के खिलाफ। तो उन सेनाओं को जिसको विजयनगर चैलेंज दिया करता था, वो सेनाएं और जो विजयनगर एम्पायर है, इनके बीच एक तगड़ा लड़ाई हुआ। और इस लड़ाई में क्या हुआ, इस लड़ाई में फिर विजयनगर को शिकस्त मिल गई। और हरिहर और बुक्का के समय से जो शिकस्त अभी तक विजयनगर को कोई दे नहीं पाया था, वो पहली बार वो शिकस्त देखने को मिली। तो ये महत्वपूर्ण है। अच्छा, ये जो संयुक्त मोर्चा है ना, ये संयुक्त मोर्चा था दक्कन सल्तनत का, ये ध्यान रखिएगा। जो दक्कन सल्तनत है, दक्कन सल्तनत। ये जो बहमनी एम्पायर था, बहमनी राजवंश था, वो ब्रेकअप हो गया उसका उसी बीच में, और वो अलग अलग फिर बेरार और बिडार, अहमदनगर, गोलकोंडा, बीजापुर, ये सब मिलके एक उन्होंने ये पूरा कहलाता था दक्कन सल्तनत। और इन्होंने एक संयुक्त मोर्चा बनाया था और उन्होंने तालीकोट के युद्ध में इस विजयनगर को चुनौती दी, विजयनगर को हरा दिया। सदाशिव राय इसमें राजा शासन रहा, लेकिन राम राय के हाथ में ही पावर था। और कहा जाता है कि ये गिलानी बंधु हुआ करते थे जिन्होंने धोखा दे दिया और उससे विजयनगर की हार हो गई। एक हार का कारण यह भी बताया जाता है कि घुड़सवारों की संख्या कम हो गई थी। लेकिन मुख्य रूप से ये आप समझ लीजिए कि विजयनगर एम्पायर में अब हरिहर जैसा या कृष्णदेव राय जैसा शासक नहीं था जो इतने महत्वपूर्ण मोर्चे को हरा सके। तो ये जो ऐतिहासिक युद्ध हुआ है 23 जनवरी 1565 को, वो तालीकोट का युद्ध या राक्षसी तांगड़ी का युद्ध भी कहा जाता है, क्योंकि यहीं पे हुआ था। और यहां पर संयुक्त मोर्चा यानी दक्कन सल्तनत ने विजयनगर की सेनाओं को क्या कर दिया, हरा दिया। इस युद्ध में राम राय को बंदी बना दिया गया और अहमदनगर के सुल्तान ने उसकी हत्या कर दी। तो अहमदनगर उसमें शामिल था, उस पांचों जो पूरा मिलकर संयुक्त मोर्चा था, अहमदनगर, बिरार, बिडार, गोलकोंडा, बीजापुर, इस तरह के ये सारे लोग मिलके एक दक्कन सल्तनत चला रहे थे जो पहले सब मिला के बहमनी हुआ करता था। तो राम राय की यहां हत्या हो चुकी। अब इस युद्ध में बड़ी संख्या में विजयनगर के सैनिकों का कत्ल किया गया और विजयनगर को बुरी तरह से लूटा गया, नष्ट भ्रष्ट किया गया। ये यहां पर स्पष्ट रूप से देखा गया। इस युद्ध के पश्चात विजयनगर राज्य का नाम मात्र के लिए अस्तित्व रहा, परंतु स्थिति दक्षिण भारत में कभी भी अच्छी नहीं हुई। तालीकोट के युद्ध के बाद राम राय के भाई तिरुमाल ने सदाशिव को पदच्युत करके विजयनगर राज सिंहासन पा लिया और अरविंदु राजवंश की नींव डाली। ठीक है, यानी शुरू हमने किया संगम, सलू, तुलु, और फिर एक नया राजवंश अगर देखने को मिला तो वो अरविंदु मिला। ठीक है, अराविदु कहते हैं, अराविंदु एक्चुअली अराविदु राजवंश की स्थापना हुई। और जो विजयनगर पुराना रूप से जाना जाता था वो राजवंश धीरे धीरे खत्म होने लगा, vijayanagara samrajy के जो पुराने थे। तो तिरुमाल ने विजयनगर को फिर से शक्तिशाली बनाने का प्रयत्न किया। तो ये तो ठीक बात है कि तालीकोटा युद्ध के बाद जो स्थिति विजयनगर की रही वो रही नहीं, पर he tried his level best की थोड़ा सा ऊपर उठाया जाए तिरुमालू को। और तिरुमालू की मृत्यु के बाद उसका पुत्र रंग द्वितीय ने विजयनगर के सिंहासन पर स्थापित हुआ और 1586 में उसकी मृत्यु के बाद उसका भाई वेंकट द्वितीय शासक बना, जिसने 1614 तक शासन किया। ये छोटे छोटे और राजाओं के नाम है जो उनको आपको पता होना चाहिए कि इस वंश से रिलेटेड है। वह एक कमजोर शासक था और इसलिए विजयनगर क्या हुआ, पुनः थोड़ा सा निर्बल हो गया, पुनः दोबारा कमजोर हो गया। इस राजवंश का जो अंतिम शासक था, लास्ट शासक कौन था, ये रंग तृतीय था, ये ध्यान रखिएगा। तो इस राजवंश का अंतिम शासक यानी विजयनगर विजयनगर का ये जो राजवंश आपने देखा उसका ये अंतिम शासक था। कौन सा राजवंश हमने देखा अभी अभी जो हमने राजवंश नया देखा, कौन सा? इन्होंने सदाशिवराज में क्या कर लिया, एक नया राज अराविदु जो शासन इन्होंने शुरू किया, इसका अंतिम। तो संगम, सुलू, तलु, अराविदु में सबसे अंतिम रंग तृतीय। उसकी कमजोरी का लाभ उठाकर सामंतों ने स्वतंत्र होना प्रारंभ कर दिया। सामंतों की चर्चा मैंने पहले की थी। मान लीजिए एक जगह उनको एक बड़ा पदाधिकारी या वो जिसको कह सकते हैं कि जमींदार जैसे बनकर रहते थे, तो उन्होंने कहा कि नहीं, अब इस सामंत, अब इस हम का इस कह सकते हैं इस अंपायर में हम नहीं रहेंगे, एक अलग उन्होंने होकर अपना रहने का निर्णय किया और इसके परिणाम स्वरूप विजयनगर साम्राज्य जो है वो छिन्न भिन्न होता चला गया, क्योंकि ये डिसेंट्रलाइज था। सामंत मिलकर फिर प्रांत होता था, फिर वहां से पूरा किंगडम चलता था, वो सब अलग होने लगे। अब उस तरह का कोई राजा नहीं था जो केंद्रीकृत कर सके या सेंट्रलाइज पावर चला सके, और वो फिर वो क्या होने लगे, धीरे धीरे अलग होने लगे। तो दक्षिण भारत का सुंदरतम और वैभवशाली नगर विजयनगर 1565 में हुए तालीकोट का जो युद्ध था, इस युद्ध के परिणाम स्वरूप भयंकर लूटपाट से उजड़ गया। कोशिश ये की गई कि यह नगर कृष्णा तुंगभद्रा दोआब के क्षेत्र में, जो कृष्णदेवराय ने पूरी तरह कब्जा कर लिया था, इसकी निवासियों में स्थित जीवन स्मृतियों में जीवित बना रहे। उन्होंने इस नगर को हम्पी नाम से अपनी स्थितियों में बनाए रखा। बिल्कुल ठीक बात। तो हम्पी नाम से कृष्णा तुंगभद्रा के बीच में जो जगह उन्होंने बचाई थी उसको एक नया नाम हम्पी देकर और स्मृतियों में बनाए रखा कि हाँ यही विजयनगर साम्राज्य था, यही विजयनगर साम्राज्य के अवशेष बचे हुए थे। ऐसा माना जाता है कि हम्पी नाम का आविर्भाव यहाँ की स्थानीय मातृदेवी पंपा देवी के नाम से हुआ। ये इंपॉर्टेंट है। तो ऐसा माना जाता था कि जो ये हम्पी नाम है ये वहां के पंपा देवी के नाम से बना है और उन्होंने स्थानीय पंपा देवी के नाम पर हम्पी शहर का नाम रखा और विजयनगर साम्राज्य के खंडहर के अवशेष के रूप में आप कह सकते हैं कि बचाए रखा कि हाँ ऐसा कोई साम्राज्य यहाँ पर हुआ करता था। ठीक बात। अब देखिए जो पौराणिक अनुश्रुति है, यानी उस समय की जो कुछ लिखी लिखाई चीजें हैं और स्थानीय परंपराओं के अनुसार तुंगभद्रा नदी के किनारे वाला कर्नाटक का हम्पी शहर किष्किंधा राज्य की राजधानी था। आपको याद होगा, अगर आपने कभी सुना हो रामचरितमानस में या रामायण में आता है कि किष्किंधा, रामचरितमानस में तो एक पूरा जो 7 कांड है उसमें एक कांड भी है किष्किंधा कांड, मतलब पूरी स्टोरी है। और किष्किंधा कांड में कहा जाता है कि यहाँ के राजा कभी सुग्रीव और बाली हुआ करते थे और वहां पर नाम आए थे। तो ये माना जाता है कि ये जो तुंगभद्रा नदी के किनारे वाला कर्नाटक का हम्पी शहर है ये किष्किंधा राज्य की राजधानी था, जहां बाली और सुग्रीव शासन किया करते थे। तो एक ऐतिहासिक इंपॉर्टेंस भी इस शहर का है। हम्पी के भग्नावशेषों यानी कि भवनावशेष जो हैं, यानी कि जो छोटे छोटे भवन मिले हैं, उसको प्रकाश में लाने का महत्वपूर्ण कार्य 1800 में एक अभियंता और पुराविद कर्नल कॉलिन मैकेंजी ने किया था। ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन इस पर बहुत पूछते हैं सब कि किस इतिहासकार ने या किस इंजीनियर ने या किस यात्री ने इनको निकालने का, इस पुरातत्वविद चीजों को खोजने का प्रयास किया, तो कर्नल कॉलिन मैकेंजी का नाम जाता है। क्योंकि हम्पी पर अलग से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, हम्पी बहुत इंपॉर्टेंट शहर है। हम्पी के विषय में उनके प्रारंभिक जानकारियां विरूपाक्ष मंदिर और पंपा देवी के मंदिर के पुरोहित की स्मृतियों पर आधारित थी। तो उस मंदिरों में जो पुरोहित हैं या उस मंदिरों में जो विरूपाक्ष मंदिर जो यहाँ का बहुत फेमस है, उससे संबंधित जो लोग हैं उनकी स्मृति, वो जो कहानी बताते हैं उस कहानी पर आधारित इस शहर का इतिहास लिखने का प्रयास किया जाता है। तो इन मंदिरों को भी चर्चा करेंगे, जो विरूपाक्ष मंदिर बार बार आ रहे हैं इनको भी देखेंगे और उनके इमेजेस भी देखेंगे। अब देखिए 1856 में अलेक्जेंडर ग्रेनिलो ने हम्पी भग्नावशेषों के पहले विस्तृत चित्र लिए जिसे शोधकर्ता उनका अध्ययन कर सकें। तो पहली बार जो पिक्टोग्राफी या कह सकते हैं कि इन हम्पी के भवनों का चित्र लिया गया वो 1856 में लिया गया था। इसके इतिहास के पुनर्निर्माण में अभिलेखकर्ताओं का भी इंपॉर्टेंट योगदान है। कुशल अभिलेखकर्ताओं ने 1836 में यहाँ के भवन और मंदिरों के अभिलेखों की खोज की जो कुछ लिखी हुई है, और कई दर्जनों भर अभिलेख इकट्ठे किए। यानी अगर हम्पी शहर या विजयनगर साम्राज्य के शहरों के इतिहास की बात आएगी तो अभिलेखों का चर्चा आप करेंगे, भग्नावशेषों की चर्चा करेंगे। यहाँ से आपको पॉइंट्स पिक करने हैं जो आप अपने आंसर में डाल सकें। और पहली बार जो इमेजेस ली गई तो हम्पी की खोज में जब आप देखेंगे तो 1856 में पहली बार जो इमेजेस ली गई वो कब ली गई? 1856 में ली गई हम्पी शहर की। तो ये क्वेश्चन अक्सर आता है कि हम्पी शहर के खोज के बारे में विशेष रूप से चर्चा कीजिए। हम्पी शहर को आप विजयनगर साम्राज्य के एक तरह से अवशेष के रूप में कैसे देखते हैं और कैसे इसका पता लगाया गया। तो आप यहां से शुरू कर सकते हैं कि पहली बार इमेजेस लिए गए 1856 में और अभिलेखकर्ताओं ने कुछ महत्वपूर्ण अभिलेख भी इसमें देखे। अब 1876 में विद्वान पुरालेखकर्ता जेएफ फ्लीट ने इस पुरास्थल के मंदिरों की दीवारों के अभिलेखों का प्रलेखन प्रारंभ किया। ये हम्पी की खोज में इंपॉर्टेंट रूप से काम आएगा आपको कि जो इन दीवारों पर लिखी हुई चीजें थी इसके बारे में पढ़ाई लिखाई शुरू की 1876 में जेएम फ्लीट ने। और 1902 में जॉन मार्शल का तो आपने पहले ही नाम सुना था, हमने सिंधु घाटी सभ्यता में भी देखा था, यहाँ के भग्नावशेषों का संरक्षण कार्य प्रारंभ किया जिसे बचाया जा सके, कैसे इसको हम सुरक्षित रख सकें। ये इमेज जो आप देख रहे हैं बहुत पॉपुलर इमेज है। ये इमेज जब भी हम्पी शहर को दिखाने का प्रयास किया जाता है तो इस मंदिर की चर्चा आती है। 1986 में भारत के कर्नाटक राज्य में स्थित हम्पी नगर को यूनेस्को द्वारा विश्व पुरातन स्थल की विरासत में या इसको घोषित किया गया। तो वर्ल्ड हेरिटेज साइट जिसको कहते हैं, जिसमें यूनेस्को जो यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन यानी संयुक्त राष्ट्र संघ की एक शाखा है, वो दुनिया भर में जो महत्वपूर्ण ऐतिहासिक शहर होते हैं या स्थल होते हैं उसको विश्व पुरातत्व स्थल की मान्यता देता है, जिससे फिर उसको और विस्तृत रूप से और अच्छे तरीके से उसको देखभाल की जाती है और वर्ल्ड लेवल पर इसका नाम होता है। ठीक है, इतिहासकारों का मानना है कि राजधानी के रूप में विजयनगर का चयन यहाँ विरूपाक्ष और पंपा देवी के मंदिर के कारण हुआ था। तो जो पंपा विरूपाक्ष मंदिर है, इस मंदिर के कारण ही इसको एक राजधानी का स्वरूप देने का काम किया गया था। क्योंकि देखिए मैंने पहले भी सामने सुना था कि समझा था कि मंदिर केवल रिलीजियस बिलीफ के ही पार्ट नहीं होते थे, मंदिरों से बहुत सारी चीजें गवर्न होती थी। वहां एक सांस्कृतिक केंद्र भी हुआ करता था, वहां राजनीतिक केंद्र भी हुआ करता था और सामाजिक प्रतीक भी था। तो इन मंदिरों के कारण इसको राजधानी के रूप में चुना गया। यह तथ्य भी उल्लेखनीय है कि विजयनगर के शासक भगवान विरूपाक्ष के प्रतिनिधि के रूप में शासन का दावा करते थे। और ये तो हम एंशिएंट हिस्ट्री से देखते हुए आ रहे हैं ना कि कैसे देवत्व वाली जो भावना शासन में आ रही थी कि हम देवता के प्रतीक हैं, हम देवता के दूत हैं, हम देव के काम को कर रहे हैं। तो यहां पर भी जो लोग शासन चला रहे थे वो खुद को, क्योंकि लोग देवताओं से बहुत ज्यादा जुड़े हुए थे, तो लोग ये बताते थे कि हम ईश्वर के प्रतीक या उसके प्रतिनिधि के रूप में यहां पर शासन चला रहे हैं और विरूपाक्ष के प्रतिनिधि के रूप में चला रहे हैं। विजयनगर के सभी राजकीय आदेशों पर सामान्यतः कन्नड़ लिपि में श्री विरूपाक्ष लिखा हुआ होता था, ये ध्यान रखिए। एक तो आप इंपॉर्टेंट चीज यहां से लिख लीजिएगा, यहां से पकड़ लीजिएगा कि जो महत्वपूर्ण लिपि या भाषा विजयनगर साम्राज्य में चलती थी वो कन्नड़ चलती थी। कन्नड़ आपको पता ही है, कर्नाटक में ये था पूरा हम्पी वाला साम्राज्य, तो कन्नड़ वहां चलता था। और हर शासक में, हर शासन के आदेश में, हर राजा के शासन वाले आदेश में विरूपाक्ष लिखा हुआ आता था। इस विरूपाक्ष लिखा हुआ आने का मतलब ये था कि सारी चीजें विरूपाक्ष को डिवोटेड होती थी। लोग कहते थे कि भाई हम विरूपाक्ष के अंदर ही शासन कर रहे हैं, हम विरूपाक्ष भगवान को आदेश मानकर शासन कर रहे हैं, ये दिखाने का प्रयास हर जगह किया जाता था। या इससे यह भी होगा कि जो भी आदेश पारित किए जाएंगे लोग उसको मानने से इंकार नहीं करेंगे, उनको लगेगा कि भाई ये विरूपाक्ष भगवान का आदेश है, ये राजा का आदेश नहीं है। अब राजधानी और उसके परिप्रेक्ष्य की बात करें अगर विजयनगर की, ये देखिए एंशिएंट मैप में आप देख सकते हैं, एंशिएंट मैप में ये हम्पी शहर दिखाया जाता था। यहाँ पर ये आपका तुंगभद्रा रिवर यहाँ पर आपको दिखाई जाएंगी, मैं अभी आपको नए मैप से भी दिखा दूंगा। ये शाही केंद्र हुआ करते थे, उसकी चर्चा भी हम करेंगे। ये केंद्रीय भाग हुआ करता था, तो ये पूरा कर्नाटक वाला इधर का हिस्सा है जो एक ओल्ड मैप में दिखाने का प्रयास किया गया है। आगे और मैं आपको उसकी चर्चा करूंगा। तो मध्यकाल में सबसे प्रसिद्ध नगरों में एक विजयनगर का महत्वपूर्ण स्थान है, इसमें कोई दो राय नहीं है। विजयनगर अनेक पर्वत श्रृंखलाओं के मध्य स्थित एक मनोहर शहर था, इसमें भी कोई इंपॉर्टेंट, इसमें भी कोई if but वाला और डाउट वाला बात नहीं है। प्राकृतिक रूप से भी सुंदर था और शक्ति के रूप में भी। 16वीं शताब्दी में विजयनगर आने वाले यात्रियों में दुआर्ते बारबोसा, इसकी चर्चा तो अभी हमने की थी, बारबोसा का नाम बहुत आता है, डोमिंगो पेस और फर्नावो नुनीज का नाम आता है, जो विजयनगर साम्राज्य के बारे में और शहर के बारे में महत्वपूर्ण जानकारियां देते हैं। बारबोसा ध्यान रखिएगा, बहुत क्वेश्चन पूछा जाएगा। फारस के राजदूत अब्दुल रज्जाक का मानना था कि उसने दुनिया में जितने भी नगर को देखा या जितने भी नगरों के बारे में सुना, उसमें से विजयनगर सबसे अधिक शानदार नगर था। और ये तो भारत की कुछ ऐसी विशेषता रही है कि जितने भी यात्री यहाँ पर आए, आप अब मेगास्थनीज का देख लीजिए, इंडिका से लेकर अलबरूनी, इब्न बतूता, बीच में अगर आप फ्रैंकोआ बर्नियर की थोड़ा उसको अपवाद छोड़ दें, जैसा हमने चैप्टर में डिस्कस किया था कि उसने केवल बुराई की है ज्यादातर, लगभग सभी यात्रियों ने यहाँ के अनूठेपन से काफी वो प्रभावित हुए और उन्होंने लिखा भी है। तो यहाँ पर जो अब्दुल रज्जाक था उसने भी लिखा था कि हम इस समय, अभी ये मध्यकाल की बात चल रही है जब दुनिया भर में यूरोपीय शासन भी चल रहा था, बहुत जगह कॉलोनीज बनने शुरू हो गई थी और मुस्लिम शासन भी चल रहा था, तो आकर ये बोलता है कि जो शहर मैंने विजयनगर देखा, इतना शानदार शहर मैंने कोई नहीं देखा।
विजयनगर राजधानी की जब बात होती है तो उसकी एक बड़ी विशेषता, बड़ी इंपॉर्टेंट फीचर की बात होती है वहां के जल प्रबंधन की, वाटर मैनेजमेंट की। ये देखा गया कि जिस समय परेशानी वहां पर बहुत ज्यादा, जैसे मैंने शुरू में बताया ना कि कृषि को उन्नत करने के लिए कृत्रिम इरिगेशन या सिंचाई की व्यवस्था वहां पर राजा या शासन के द्वारा किया जा रहा था, उसी क्रम में वहां का जो जल संपदा और जलापूर्ति व्यवस्था थी ये बड़ी अपने आप में अनोखी थी। ये मैं जो आप देख रहे हैं एक नहरों की जैसी इमेज बनाई गई, विजय एक नहरों की जैसी पूरी इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार किया गया था। तो विजयनगर की भौगोलिक स्थिति का सबसे महत्वपूर्ण विशेषता यहाँ तुंगभद्रा नदी द्वारा निर्मित प्राकृतिक जलकुंड है, ये इंपॉर्टेंट है। तो तुंगभद्रा नदी ने ऑलरेडी यहाँ पर एक जलकुंड बनाया हुआ है और तुंगभद्रा नदी उत्तर पूर्व दिशा में बहती है विजयनगर से, और इसके आसपास का भूदृश्य सुंदर ग्रेनाइट की पहाड़ी से आच्छादित है जो शहर को चारों ओर से करधनी के समान घेरे हुए प्रतीत होता है। तो विजयनगर साम्राज्य की हमने बात की कि पर्वतों से घिरा हुआ है, तुंगभद्रा नदी का वहां पर एक जलाकुंड भी बना हुआ है, तो प्राकृतिक रूप से काफी चीजें इसको प्राप्त हैं। अब देखिए ये है आपका क्या है, ये आपका इंपॉर्टेंट कृष्णा रिवर, ठीक है, ये तुंगभद्रा रिवर, ये कृष्णा तुंगभद्रा दोआब की चर्चा हम कर रहे थे, है ना, तो ये आप इस मॉडर्न मैप में भी देख के समझ सकते हैं, ठीक है। विजयनगर का क्षेत्र प्रायद्वीप का सबसे शुष्क क्षेत्रों में से एक था, इसलिए पानी का संचयन करना और शहर तक जाने के लिए आवश्यक प्रबंध आवश्यक था। बिल्कुल ठीक बात है कि ये यहाँ पर हर समय वाटर और बारिश वाली स्थिति नहीं बनी हुई है, तो पानी का संचयन जरूरी है। और खास करके अगर आप भूगोल भी आपने थोड़ा देखा हो तो एक चीज आप ये भी हमेशा ध्यान रखेंगे कि जो दक्षिण भारत में खास करके जो ये जो दक्षिण भारत है तो या इधर की जो पहाड़ियां हैं ये वेस्टर्न घाट्स कहलाती हैं, है ना, वेस्टर्न घाट्स, पश्चिमी घाट। और ये जो है ये जो तो ये क्या है, ये रेगुलर पहाड़ियां हैं, ये बिल्कुल ये पहाड़ी शुरू होती है तो नीचे तक आती है, गैप नहीं है इसमें, बहुत एकाध है। और ये इधर की तरफ क्या है ना, ये इरेगुलर है, इसमें बीच में बहुत गैप्स हैं। तो इधर बे ऑफ बंगाल, बंगाल की खाड़ी है, और इधर जो आपका पूरा हिंद महासागर, अरब सागर वाला स्थिति बनती है। तो इधर से मानसून अक्सर इन पहाड़ों से टकरा के जस्ट इसके बगल वाला जो इलाका होता है ना, वो क्या हो जाता है, वहां पर एक तरह से कह सकते हैं कि ये मरुस्थलीय स्थिति हो जाती है, मतलब वहां बड़ी पानी की कमी हो जाती है। फिर आगे आपको पानी मिलेगा लेकिन जस्ट बगल में दिक्कतें रहती हैं और ड्राई क्षेत्र हो जाता है। ये भौगोलिक स्थिति कुछ इस तरह की है। तो यहाँ पर जल संचयन आवश्यक है। ये जो पूरा स्थिति आप देख रहे हैं ये वेस्टर्न घाट वाला इलाका है, तो जल संचयन यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, वाटर मैनेजमेंट इंपॉर्टेंट है। अतः विजयनगर में जल आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए पहाड़ी से निकलने वाली लगभग सभी धाराओं के साथ साथ बांध बनाकर अलग अलग आकार में हौज या जलाशय का निर्माण किया गया। तो ये एक यूनिक फीचर vijaynagar samrajy में देखा गया कि अगर हमेशा बारिश का पानी उपलब्ध नहीं है तो वाटर मैनेजमेंट के लिए जलाशय बनाकर, हौज या तालाब जैसा चीज बनाकर उसमें वाटर को लॉक किया जाए, वाटर को मैनेज किया जाए और पानी को संचय किया जाए। ये विजयनगर में इंपॉर्टेंट रूप से देखा गया, ये ध्यान रखिएगा। और फिर उसे नहरों से और खेती के लिए भी इंपॉर्टेंट यूज किया जाए।
महत्वपूर्ण जलाशय में से एक का निर्माण 15वीं शताब्दी के आरंभिक वर्षों में किया गया, जिसे कमलपुरम जलाशय कहते हैं। ये क्वेश्चन पूछ सकता है, कमलपुरम जलाशय किस साम्राज्य की विशेषता थी? तो विजयनगर। इस जलाशय के पानी से आसपास के खेतों की सिंचाई की जाती थी और इसी जलाशय से एक नहर के माध्यम से राजकीय केंद्र को भी जलापूर्ति दी जाती थी। तो खेतों की सिंचाई और इसके अलावा जो प्रशासनिक कार्यों के लिए राजकीय केंद्र है उनकी सिंचाई, ये सारी उनको पानी की आपूर्ति, ये सब इसी नहर से की जाती थी। विजयनगर की सर्वाधिक महत्वपूर्ण जल संरचनाओं में हिरिया नहर, ये भी इंपॉर्टेंट, जिसका इमेज आप देख रहे थे वो हिरिया नहर वाले ही इमेज थी, उसमें बीच बीच में फिर वहां से जल निकालने की व्यवस्था थी। इस नगर में तुंगभद्रा नदी पर बने बांध से पानी लाया जाता था, तो ये इंपॉर्टेंट ध्यान रखिएगा, हिरिया नहर। जलापूर्ति की इस प्रणाली को देखकर ऐसा प्रतीत होता है कि जल संपदा के संचयन और जल की आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए विजयनगर के शासकों द्वारा आवश्यक प्रबंध किया गया। तो विजयनगर साम्राज्य की प्रशासनिक विशेषताओं में या शासकीय विशेषताओं में एक आप बड़े इंपॉर्टेंट रूप से जल प्रबंधन लिख सकते हैं, जिसमें कह सकते हैं कि जल आपूर्ति को सुनिश्चित रखने के लिए कई सारे जलाकुंडों का निर्माण किया जाता था। इन जलाकुंडों या नहरों का निर्माण भी किया जाता था। इनमें पानी की आपूर्ति करने के लिए तुंगभद्रा नदी के पानी का इस्तेमाल विशेष रूप से किया जाता था। यह बिल्कुल ध्यान रखिएगा आप, ठीक है। चलिए, इसके अलावा एक और विशेषता जो दिखाई पड़ती थी, किलेबंदी सड़कें और किलेबंद कृषि क्षेत्र। तो एक ये किसी भी साम्राज्य के लिए इंपॉर्टेंट था और इनके लिए भी इंपॉर्टेंट था कि वो अपने इंपॉर्टेंट जगहों को किलेबंद करें। तो विजयनगर शहर की विशेषताओं में से उल्लेखनीय थी उसकी किलेबंदी, यानी चारों ओर से उसको घेरना। विजयनगर की सुदृढ़ किलेबंदी के विषय में विदेशी यात्रियों ने भी अपने वृत्तांत में लिखा है। 15वीं शताब्दी में फारस के शासक अब्दुल रज्जाक को एक राजदूत के रूप में कालीकट भेजा था। तो ये अब्दुल रज्जाक जो है वो एक राजदूत बन के फारस से आया था, ये तो हमने चर्चा की है। और ये पहले कालीकुट में आया, जो अभी कजीकोड कहा जाता है। और यहाँ की किलेबंदी देखकर वो अत्यधिक प्रभावित हुआ। इसी अब्दुल रज्जाक ने कहा था ना कि मैंने जितने भी शहर देखे हैं उसमें सबसे अच्छे शहर विजयनगर के देखे हैं। तो उसने देखा कि यार चारों तरफ फोर्ट किलेबंदी बनी हुई है। इस शहर की किलेबंदी की सर्वाधिक महत्वपूर्ण बात यह थी कि इसके अंतर्गत कृषि क्षेत्र अर्थात खेतों को भी घेरा गया था और इस तथ्य की पुष्टि अब्दुल रज्जाक के प्रदान से होती है। होता क्या है, जैसे मान लीजिए एक खेत है, इस खेत में चारों ओर ऐसे पत्थर गाड़े गए और ये पत्थर गाड़ के इनको तारों से या किसी भी नुकीली चीज से इसको घेर दिया गया। ये आज भी प्रैक्टिस किया जाता है ताकि जानवरों से या अनचाहे जानवरों को खेतों में घुसने से रोका जा सके। इन पुरातत्वविदों को धार्मिक केंद्र और नगरीय केंद्र के मध्य एक कृषि क्षेत्र के साक्ष्य भी मिले हैं। तो ऐसा पाया जाता था कि एक एरिया होता था जहां पर मंदिर धर्म का काम होता था, एक जो लोग रहते थे और इस बीच में खेती का एरिया बनाया जाता था। तो ये इंपॉर्टेंट देखा गया। इस कृषि क्षेत्र में सिंचाई एक व्यापक नगर प्रणाली द्वारा की जाती थी जिसमें तुंगभद्रा नदी से पानी आता था। तो पानी तो मैंने अभी बताया कि सिंचाई के लिए चूंकि हमेशा बारिश नहीं है तो पानी को नहरों के माध्यम से और जलाकुंडों के माध्यम से खेतों में पहुंचाने का विशेष प्रबंध किया गया था और इसीलिए कृषि उन्नत थी और ये साम्राज्य मजबूत साम्राज्य बन के उभर रहा था। और तुंगभद्रा नदी वरदान थी इस पूरे साम्राज्य के लिए।
इसके अलावा विजयनगर के जो कृषि क्षेत्र को किलेबंद भूभाग के अंतर्गत रखने का एक विशेष उद्देश्य था। मध्यकालीन युद्ध प्रणाली में विजय प्राप्ति के लिए घेराबंदी की भी भूमिका इंपॉर्टेंट होती थी, बहुत सही बात है। तो किलेबंदी करने का उद्देश्य रहता था कि घेराबंदी वाला कंसेप्ट चले तभी युद्ध प्रणालियां जीती भी जाती थी, ये इंपॉर्टेंट रहता था। तो किलेबंदी, घेर घार करना, ये तो महत्वपूर्ण होता था। घेराबंदी का मुख्य उद्देश्य शत्रु को खाद्य सामग्री से वंचित करके आत्मसमर्पण के लिए बाध्य करना था, तो ये इंपॉर्टेंट है। और खेतों को भी खास करके ऐसे घेरे कि कोई उनसे अनाज ना ले सके। उसके अलावा शहर को इस तरह घेराबंदी करिए कि अनाजों से दूर किया जा सके शत्रु को और वो मजबूर हो जाए आत्मसमर्पण करने के लिए। तो बाहर से आने वाले खाद्यान्नों की आपूर्ति ठप कर दी जाती थी घेराबंदी करके, ठीक है। इन परिस्थितियों से निपटने के सामान्यतः शासक किलेबंद क्षेत्रों के अंदर विशाल अन्नागारों का निर्माण कराते थे, ये इंपॉर्टेंट है। तो जैसे मान लीजिए ये विजयनगर साम्राज्य है, अब यहाँ पर किलेबंदी करके शत्रु ने यहाँ अनाज आने से रोक दिया, तो यहाँ ये भी क्या करते थे, किलेबंद शहरों के अंदर क्या करते थे, अन्नागार बनाते थे, ताकि क्या करेंगे, अगर शत्रु ने घेर लिया, बंद कर दिया आपूर्ति, तो ये अन्नागार सुरक्षित रहे और यहाँ से अनाज वो जनता को दे सके। ये इंपॉर्टेंट, इसलिए भी किलेबंदी की जाती थी। इसके परिणाम इन परिस्थितियों से निपटने के लिए अन्नागार बनते थे। निसंदेह विजयनगर के शासकों द्वारा कृषि क्षेत्र को किलेबंद क्षेत्र में रखने के कई लाभ थे। इसके परिणाम स्वरूप खेतों में फली फसलें शत्रु की विनाश लीला से बच जाती थी। अब मान लीजिए खेत है, अब खेतों को चारों ओर से किलेबंद कर दिया गया, तो किलेबंद करने के बाद शत्रु मान लीजिए गुजर रहा है तो वो विनाश करना चाहे तो खेतों की फसलों को नुकसान नहीं कर पाएगा। स्थानीय जनता को अनाज की उपलब्धता बनती मिलती रहेगी और जनता को भूखमरी से बचाया जा सकता है। So those were a tactics to protect the crops, protect the granaries from the enemies. तो शत्रुओं से फसल को, खेतों को बचाए जाने के लिए या बचाए रखने के लिए क्या किया जाता था, उन खेतों को घेराबंदी की जाती थी, खेतों को घेर के रखा जाता था, किलेबंदी जैसे की जाती थी। तो ये विजयनगर साम्राज्य की एक अनूठापन था। आपने शहरों की किलेबंदी तो सुनी थी, खेतों की भी किलेबंदियां दिखाई पड़ती थी। इसके कारण जो खाद्यान्न आपूर्ति संकट में पड़ जाती थी अगर किलेबंदी न हो तो उसे विवश होकर घेराबंदी हटानी। तो खेतों में जो किलेबंद क्षेत्र में होने के कारण जो शत्रु होता था उसको अनाज ही नहीं मिलता था, और जब अनाज नहीं मिलता था तो उसे घेराबंदी हटानी पड़ जाती थी जो उसने पहले कर रखा है कि अनाज न आ सके। विजयनगर की दूसरी किलेबंदी को नगरीय केंद्र के आंतरिक भाग के चारों तरफ किया गया था। इसके अतिरिक्त तीसरी किलेबंदी से शासकीय केंद्र को चारों ओर से घेरा गया था। महत्वपूर्ण है। अब देखिए, पहले खेतों की किलेबंदी, उसके बाद शहर के अंदर एक किलेबंदी था जिसमें नगर के लोग रहते थे, और फिर एक और किलेबंदी होती थी जिसमें शासन के लोग, राजा महाराजा रहते थे। तो दो तीन लेयर की किलेबंदी की जाती थी ताकि दुश्मनों से बचा जा सके। दुर्ग में प्रवेश करने के लिए सुरक्षित प्रवेश द्वार बनाए गए थे जो शहर को मुख्य सड़कों से जोड़ते थे। तो ये तो कई शासनकालों में देखा गया है कि मान लीजिए पूरा किलेबंदी हुआ है और किलेबंदी में कई सारे द्वार बनाए जाएंगे, इसी द्वार से बस कोई निकलेगा, इसमें सैनिक रहेंगे और ये मुख्य सड़कों से जुड़े रहते थे, है ना। तो अगर कोई भी इसमें अंदर घुसना चाहे तो चारों ओर किला है और यहाँ पर द्वार बनाया गया है, हर आदमी बिना अनुमति का इसमें घुस नहीं पाता था, ठीक है।
इन प्रवेश द्वारा का निर्माण शहर में नियंत्रित प्रवेश के उद्देश्य से किया जाता था। बहुत कम ही लोग उसमें प्रवेश कर सकते थे। ये प्रवेश द्वार स्थापत्य कला के नमूने हैं और इस विशेषता को तुर्की सुल्तानों की स्थापत्य कला से जोड़ा जाता है। इसको इंडो इस्लामिक शैली भी कहा गया है। एक उदाहरण आप यहाँ देख सकते हैं। तो इंडो इस्लामिक शैली की चर्चा मैंने पहले भी की थी। जब स्थानीय पुट और बाहरी पुट यानी कि सार्वभौमिक इस्लामिक पुट को मिलाकर इमारतों का निर्माण किया जाएगा तो वह इंडो इस्लामिक कला शैली कही जाएगी। ठीक है, इसके कई उदाहरण हैं। जैसे अगर आप राष्ट्रपति भवन के आसपास जाकर देखें तो आप मुगलकालीन के भी आपको इंडो इस्लामिक काल का एक अच्छा नमूना उसमें दिख जाएगा। खिड़कियां थोड़ा मुगलकालीन जमाने की हैं, बाकी दीवारें अलग हिंदुस्तानी स्टाइल में है। इस तरह के कई नमूने आपको दिख जाएंगे। हमने जब चर्चा की थी भक्ति सूफी परंपरा की तो मस्जिदों की बनावट में भी इस तरह की बात आई थी, तो ये देखने को मिलता है। शहर के अंदर जाने के लिए, वहां से बाहर आने के लिए कई सड़कों का निर्माण किया गया था। सबसे महत्वपूर्ण सड़कों में से कुछ मंदिर के प्रवेश द्वारों से आगे बढ़ी हुई हैं और ऐसी सड़कों के दोनों ओर बाजार होते थे। ये देखा जाता था कि बड़ी, क्योंकि मंदिर मैंने बताया बहुत स्ट्रांग होल्ड वाली चीज होती थी और वहां से फिर सड़कें निकली हैं, दोनों तरफ बाजार हैं, ऐसा वहां के नगरों में दिखाया गया है। डोमिंगो पेस ने विजयनगर शहर का वर्णन विश्व के सबसे अच्छे संवरण वाले शहर के रूप में किया है। तो चाहे डोमिंगो पेस हो, अब्दुल रज्जाक हो, सबने इन शहरों की बनावट स्थिति को अच्छा बताया है। इसके अनुसार यहाँ बाजार चावल, गेहूं, अनाज, भारतीय मकई, कुछ मात्रा में जौ, सेम, मूंग दाल, काला चना इत्यादि पदार्थों से भरे रहते थे। यानी इससे हम क्या पॉइंट निकाल लेंगे? उन्नत कृषि, उन्नत कृषि। और जब उन्नत कृषि रहेगी तो सबको अनाज मिलेगा, तो सेना भी ठीक से चल सकती है। ये हम पढ़ते हुए आ रहे हैं 16 महाजनपद काल से प्रारंभिक अर्ली जो किंगडम्स थे, हमने देखा कि जब लोहे का जैसे जैसे आविष्कार हुआ तो खेती और उन्नत हुई, तो उससे बड़े बड़े फिर क्या हुए, सैन्य गुट पैदा हुए, बड़ी बड़ी सैन्य सेनाएं पैदा हुई और उससे बहुत लाभ हुआ। तो जहां कृषि उन्नतशील रहेगी वो जो साम्राज्य रहेगा वो अपने आप में उन्नत तो रहेगा ही। उसके अनुसार ये सभी वस्तुएं सस्ते दामों पर प्रचुर मात्रा में मिलती रहती थी, ये बताया गया है उसके द्वारा। अब आते हैं थोड़ा सा शहरी केंद्रों की तरफ। विजयनगर के साम्राज्य के शहरी केंद्रों की विशेषताएं देखें तो शहरी केंद्र में सामान्यतः लोगों के आवासों के पुरातात्विक साक्ष्य कम मिले हैं, शहरी साक्ष्य कम मिले हैं। यहाँ स्थित मकबरों और मस्जिदों के साक्ष्य से ऐसा प्रतीत होता है कि मुस्लिम रिहायशी मोहल्ला था। यह तथ्य भी उल्लेखनीय है, मतलब ऐसा पता लगता है कि जो शहर थे उसमें मुस्लिम ज्यादा रहते थे। यह तथ्य भी उल्लेखनीय है कि यहाँ से प्राप्त मकबरों और मस्जिदों की स्थापत्य कला शैली और हम्पी में मिले मंदिरों के मंडपों का शैली काफी मिलता जुलता है। ये इंपॉर्टेंट बात है। देखिए यहीं से हिस्ट्री क्रिएट की जाती है, हिस्ट्री रिक्रिएट की जाती है कि जो मंदिर बनाए गए हम्पी में और जो शहरों में मस्जिद बने हैं उनके बनावट की शैली जो है वो एक जैसा दिखाई पड़ता है। जब मैं आपको भक्ति सूफी मूवमेंट में हम लोग मस्जिदों की चर्चा क्वेश्चन आंसर में भी कर रहे थे तो मैंने आपसे ये बताया था कि देखिए जो तरीका होता है बनाने का वो स्थानीय छटा रहता है, चाहे कोई भी शासक आ जाए, बिल्डिंग मटेरियल एक जैसे रहते हैं। तो कई धर्मों के अलग अलग बिल्डिंग्स भी एक जैसे बनते हुए दिखाई पड़ेंगे। कुछ में क्या होगा कि बाहरी इंजीनियरिंग दिखाई देगी पर बनाने का तरीका लोकल दिखाई देगा। तो ऐसा लगता है कि शहरों में इस तरह के मुस्लिम आबादी पाई जाती थी। कई विवरणों से ज्ञात होता है कि विजयनगर के जो शहरी केंद्र में सामान्य लोग छप्पर वाले घरों में निवास करते थे, लेकिन वर्तमान में सामान्य लोगों के आवास के अस्तित्व के साक्ष्य मिले नहीं है। तो शहरों के बहुत ज्यादा साक्ष्य प्राप्त नहीं हुए हैं। इस संदर्भ में 16वीं शताब्दी के पुर्तगाली यात्री बारबोसा ने सामान्य लोगों के आवासों का वर्णन करते हुए लिखा कि लोगों के अन्य आवास छप्पर के हैं, फिर भी सुदृढ़ हैं और व्यवसाय के आधार पर कई खुले स्थानों वाली लंबी गलियां व्यवस्थित हैं। तो बारबोसा ने कुछ चीजें लिखी हैं, अब्दुल रज्जाक ने कुछ चीजें बताई हैं, पेसो ने कुछ चीजें बताई हैं। तो छप्पर वाले घरों का उदाहरण शहरी चीजों में आया है। एक और इंपॉर्टेंट बात, विजयनगर का शाही केंद्र, इसकी चर्चा बहुत आती है, ठीक है। शाही केंद्र, तो ये शाही केंद्र विजयनगर साम्राज्य का एक बहुत महत्वपूर्ण पार्ट माना जाता है। अब क्या था देख लेते हैं। ये दक्षिण पश्चिमी भाग में स्थित था। तो जो भी बस्ती होती थी उसका साउथ वेस्ट, मान लीजिए बस्ती है तो इसका साउथ वेस्ट में यहां पर ये रहेगा। यद्यपि इसे शाही केंद्र का नाम दिया गया है, लेकिन इसमें 60 से अधिक मंदिर भी स्थित थे। निष्पक्षता के साथ विश्लेषण करते हैं तो यह स्पष्ट होता है कि शहर के एक भाग विशेष के लिए शाही केंद्र नाम दिया जाना उचित है, क्योंकि धर्म और धार्मिक वर्गों की विजयनगर साम्राज्य के राजनीतिक, सामाजिक और धार्मिक जीवन में महत्वपूर्ण विशेषता थी। तो शहर के दक्षिण पश्चिम भाग में जहां पर बहुत सारे मंदिर हुआ करते थे, वो शाही क्षेत्र के नाम से, आज भी आप देखते हैं ना कि शाही महल है, ये शाही अंदाज है, तो उस समय का जो ये शाही केंद्र था ये मंदिर और धार्मिक स्थलों के लिए जाना जाता था, तो दक्षिण पश्चिम भाग में था, ठीक है। विजयनगर के शासकों का मंदिरों और संप्रदायों को संरक्षण प्रदान करना उनकी प्रशासनिक नीति का एक अंग था। मैंने शुरू में ही बताया कि जब भक्ति आंदोलन भी चल रहा था तो ज्यादातर शासक किसी न किसी संत या किसी न किसी इष्ट को लेकर और उसे अपने साम्राज्य के साथ जोड़ लेते थे। मंदिरों का संरक्षण प्रदान करना ये विजयनगर सम्राटों में भी देखा गया और वो विशेष रूप से मंदिरों को संरक्षण प्रदान कर रहे थे। उनका ये प्रशासनिक पार्ट था। वे इन देव स्थलों में प्रतिष्ठित देवी देवताओं से संबंध के माध्यम से अपनी सत्ता को स्थापित करने और वैधता प्रदान करने का प्रयास कर रहे थे। तो कोशिश कर रहे थे कि जैसे मैंने आपको बताया कि इनका कोई भी ऑर्डर आता था तो उस पर विरूपाक्ष लिखा होता था, तो ये ऐसा दिखाने का प्रयास कर रहे थे कि हमारा जो ऑर्डर है, हमारा जो शासन है, वो विरूपाक्ष के आदेश से चल रहा है और उस आदेश को जनता भगवान का आदेश माने और उसी हिसाब से फॉलो करे। विजयनगर के लगभग सभी शासकों ने धर्म सहिष्णु नीति का अनुसरण किया था और बिना किसी भेदभाव के सभी मंदिरों को अनुदान भी दिया था। तो रिलीजियस टॉलरेंट वहाँ चला था। मैंने अभी चर्चा की कि शहरों में मस्जिद पाए गए हैं, शहरों में जो मुस्लिम आबादी थी वो देखी गई है, और मंदिरों का इतना बड़ा उत्थान और धार्मिक रीति रिवाजों का इतना पालन, हिंदू धार्मिक रीति, यानी कि धर्म सहिष्णुता उस राज्य में चल रही थी। कोई भी इस तरह की ऐसा कोई उदाहरण नहीं मिला है जिससे ये पता चले कि वहां पर कोई कट्टरता थी विजयनगर साम्राज्य के राजाओं में।
अब एक और बड़ा इंपॉर्टेंट चीज वहां से मिला है, महानवमी डिब्बा। ये एक अनुष्ठान जैसा था। तो विजयनगर के शाही केंद्र में कुछ अति विशिष्ट संरचनाओं के नामकरण में भवनों के आकार और उनमें संपन्न होने वाले कार्यों को आधार बनाया गया है। ठीक, मतलब कुछ ऐसे, जैसे मान लीजिए ये चीजें प्राप्त हुई हैं, कुछ ऐसी आकृति वाले भवन मिले हैं जिसे लगता है कि ये किसी विशेष अनुष्ठान या पूजा पाठ के लिए बनाए गए थे। शाही केंद्र के अंतः क्षेत्र में प्राप्त सबसे विशाल संरचना राजा का भवन है। इस संरचना में दो सर्वाधिक प्रभावशाली मंच हैं जिन्हें सभा मंडप या महानवमी डिब्बा के नाम से जाना जाता है। तो जो राजा का आवास है वहां पर ये सभा मंडप जैसा या महानवमी डिब्बा जैसा एक मिला है, जिसमें क्या है देखिए, सभा मंडप एक ऊंचा मंच है, इसमें लकड़ी के स्तंभ के लिए समान दूरी पर छिद्र बनाए गए हैं। मतलब ऐसा लगता है ना कि जैसे मंडप बनाने के लिए स्टेज बना के बीच बीच में छेद छोड़ा जाता है कि उसमें कोई चीज हम गाड़ के ऊपर कोई छतरी लगा सकें। आसपास छिद्र बनाए गए हैं। इसमें दूसरी मंजिल को भी इन्हीं स्तंभों पर टिकाया गया था। दूसरी मंजिल तक जाने के लिए सीढ़ियों का निर्माण किया गया। महानवमी डिब्बा का निर्माण शहर के सबसे ऊंचे स्थान पर किया गया। महानवमी डिब्बा एक विशाल मंच है जो लगभग 11,000 वर्ग फीट के आधार से 40 फीट की ऊंचाई तक जाता है। तो एक विशाल मंच बनाए जाने का प्रयास किया गया और जिस मंच में ये बात आती है कि शायद इसमें अनुष्ठान किया जाता होगा, इसमें कोई पूजा पाठ किया जाता होगा, तो सभा मंडप और महानवमी डिब्बा ये इससे आता है। ठीक है, इस संरचना से जुड़ा हुआ एक वार्षिक राजकीय अनुष्ठान होता था जो सितंबर या अक्टूबर के होता था, जो 10 दिनों तक चलता था। तो जैसे होता है ना नवरात्रि का 9-10 दिन, वैसा कुछ हुआ होने का इसमें अनुमान लगाया गया है। इस अनुष्ठान को उत्तर भारत में दशहरा, बंगाल में दुर्गा पूजा, भारत में नवरात्रि आदि के नाम से जाना जाता है। और ये माना जाता है कि महानवमी का अर्थ है महान नवा दिवस, और जो ये स्टेज बनाया गया है ये उसी 10 दिन को सेलिब्रेट करने के लिए बनाया गया होगा। इस राजकीय अनुष्ठान का समापन 10वें दिन यानी दशहरे के उत्सव के रूप में होता था और उसी को मनाए जाने के लिए वो बनाया जाता था, वो जो स्थल था वो निर्माण किया गया था। इस अवसर पर आयोजित किए जाने वाले अनुष्ठान में मूर्ति की पूजा, राज्य की अश्व की पूजा और भैंसों की पशुओं की बलि दी जाती थी। ये ऐसा वहां से पाया गया है। इस उत्सव में नृत्य और कुश्ती जैसी प्रतियोगिताओं का आयोजन, साज लगे घोड़े, हाथी, रथ, सैनिकों की शोभा यात्रा, प्रमुख नायक और अधीनस्थ राजाओं द्वारा राजा उसके अतिथियों को दी जाने वाली भेंट का समारोह होता था। क्वेश्चन यहां से उठ जाएगा। क्वेश्चन पूछेगा कि महानवमी डब्बों के प्राप्त होने के बाद वहां मनाए जाने वाले या किए जाने वाले अनुष्ठान की चर्चा कीजिए। तो उनमें आप इन प्रक्रियाओं को लिखेंगे कि ऐसी ऐसी चीजें वहां होती थी, मूर्ति पूजा, अश्वों की पूजा, उपहार का लेन देन, है ना, हाथी और रथों और सैनिकों की शोभा यात्रा, तो एक परेड, ये सारी चीजें उसमें होती थी। आप ये इजिली यहां से लिख सकते हैं। ठीक है, तो महानवमी या दशहरा से रिलेटेड ये पूरा कंसेप्ट आप वहां पर कर सकते हैं, ठीक है, रॉयल सेंटर जो होते थे। अब आते हैं थोड़ा सा धार्मिक केंद्रों की तरफ। तो ये शाही केंद्र हो गए और शाही स्थल हो गए जहां पर राजा का भवन, कई सारी मूर्ति, धार्मिक अनुष्ठानों का क्षेत्र हुआ करता था, एक अलग हो गया। अब एक अलग से धार्मिक क्षेत्रों पर आते हैं। तो विजयनगर साम्राज्य के राजनैतिक, सामाजिक और आर्थिक जीवन में धर्म का महत्व इंपॉर्टेंट था। राजधानी के रूप में विजयनगर का चयन भी विरूपाक्ष और पंपा देवी मंदिरों के अस्तित्व से किया गया। बताने का प्रयास यह है कि धार्मिक इंपॉर्टेंस या धार्मिक महत्व बहुत ज्यादा हुआ करता था उस समय। धार्मिक चीजें बहुत बहुत कह सकते हैं कि बोल रही होती थी। विजयनगर के शासकों ने मंदिरों से संबद्ध पूर्वकालिक परंपराओं का अनुसरण किया और उनमें नवीनता लाते हुए आगे उसको क्या किया, विकसित किया। तो जो पहले से परंपराएं चली आ रही थी उसको और नया बनाने का प्रयास किया, धार्मिक चीजों में और नई पुट डाला और उसको और विकसित करने की कोशिश की जाती थी। फिर आता है अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट, गोपुरम और मंडप। ये भी धार्मिक, ये धार्मिक भी है, आर्किटेक्चर भी है, दोनों पॉइंट से उसको लेके चल सकते हैं। गोपुरम जो मंदिरों के गेटवे टाइप के होते हैं, जैसे आप ये देख सकते हैं गेटवे टाइप के होते थे, इस तरह के गोपुरम बनाए जाते थे। इस काल में मंदिर स्थापत्य से संबंधित कई संरचनाएं मिली हैं, जिसमें राय गोपुरम अथवा राजकीय प्रवेश द्वार उल्लेखनीय है। यानी एक ऐसा प्रवेश द्वार होता था जो जिसे आप कह सकते हैं कि वो गवर्नमेंट या राजकीय प्रवेश द्वार होता था, जहां जो सरकारी रूप से बनाया जाता था। इसमें लंबी दूरी से ही मस्जिद होने का भी, मंदिर होने का भी संकेत मिल जाता था। तो जब गोपुरम मिलते थे तो लंबी दूर से समझ जाता कि अच्छा ये गोपुरम है। अब गोपुरम का मतलब ये है कि जैसे मान लीजिए यहाँ पर कोई मंदिर है, है ना, यहाँ पर कोई अगर let suppose अगर मान लीजिए टेम्पल है, तो वो इतनी दूरी यहीं पर एक गेट बना दिया जाएगा। तो यहां से अगर रास्ता आ रहा है तो आप इस गोपुरम से जाएंगे, इस गोपुरम में अंदर जाकर यहाँ मंदिर पहुंचेंगे। दोनों तरफ तालाब भी हो सकते हैं, गार्डन भी हो सकता है। तो जब आप गोपुरम देखते थे तो आप ये अंदाजा लगा सकते थे कि शायद यहाँ पर कोई अब मंदिर आने वाला है, ठीक है। इन गोपुरम की ऊंचाई और भव्यता के समक्ष सभी देवालयों की मीनारें बौनी प्रतीत होती थी। तो ये इतना बड़ा विशाल गोपुरम ही होता था। अब जैसे यहाँ दिखाई दे रहा है ना, गोपुरम से इंटर करेंगे आगे जाके अंदर ये मंदिर दिखाई दे रहा है, तो ये बहुत विशाल बनाया जाता था, जो धार्मिक कलाकृति का इंपॉर्टेंट एक पार्ट है। विद्वान इतिहासकारों का मानना है कि ये गोपुरम शासकों की शक्ति और साधन संपन्नता के परिचायक थे। ठीक बात है, जितना विशाल शासक होता था, जितना बड़ा शासक या जितना संपन्न शासक होता था, उतना ज्यादा वो हैवी गोपुरम का निर्माण करवाता था, बड़े गोपुरम का निर्माण करवाता था। और इससे एहसास कराते थे कि मेरे पास संसाधन, तकनीक, पैसा और संपन्नता बहुत ज्यादा है, ऐसा दिखाने का प्रयास करते थे। मंडप एवं लंबे स्तंभ वाले गलियारे जो मंदिरों के स्थित देवालयों के चारों ओर बनाए जाते थे, मंदिर स्थापत्य कला के विलक्षण थे। तो बहुत सारे खंभे लगा के गलियारे बनाए जाते थे। साउथ के जितने भी मंदिर आप देखेंगे, आगे हमने इसको इंक्लूड भी किया था, तो बहुत सारे मंदिरों में आपको दिखाई देगा कि एक कॉरिडोर होगा, दोनों तरफ खंभे रहेंगे, फिर आगे जाकर मंदिर होगा। ये दक्षिण भारत के कई मंदिरों में ऐसा देखा गया है, ठीक है।
अब इस, जैसा कि हमने कई बार चर्चा की, अब देखिए इस मंदिर में भी देखिए, ये आप अगर आप देखेंगे तो गोपुरम से इंटर होकर और फिर आप मंदिर की तरफ बढ़ेंगे और ये देखिए ये सब बगल बगल में कॉरिडोर बने हुए हैं, ये खंभे लगे हुए हैं इस मंदिर पे, है ना। फिर अंदर जाकर और जाकर मंदिर आपको खंभे वाले मिल जाएंगे। तो विरूपाक्ष मंदिर की चर्चा तो हम निश्चित तौर पर अगर नहीं करें तो जो विजयनगर साम्राज्य का धार्मिक स्तंभ है इसकी ये बात अधूरी रह जाएगी। तो ये कई शताब्दियों तक इसका निर्माण होता रहा और पता चलता है कि सबसे प्राचीन मंदिर का निर्माण 9वीं 10वीं शताब्दी में हुआ था, यानी शुरुआती सबसे पहला जो इसमें निर्माण शुरू हुआ वो 9वीं और 10वीं शताब्दी में हुआ। कालांतर में विजयनगर साम्राज्य की स्थापना के बाद इस मंदिर में के आकार को और अधिक बड़ा किया गया, तो ये इंपॉर्टेंट है। इस परिसर में मुख्य मंदिर के सामने बने भव्य मंडप का निर्माण कृष्णदेव राय ने अपने राज्यारोहण के समय किया था। तो कृष्णदेव राय की तो बात अभी हमने देखी थी। तो सबसे इंपॉर्टेंट जो मंडप था, जो जहां पर मेन मुख्य मूर्ति रहेगी, उसको कृष्णदेव राय ने किया था। और इन परिवर्धनों के परिणाम स्वरूप इस मंदिर का केंद्रीय देवालय संपूर्ण परिसर में एक छोटे हिस्से तक सीमित रह गया। इस मंदिर परिसर में सभागार का प्रयोग विभिन्न प्रकार के कार्यों के लिए किया जाता है। अब देखिए ये लाइन से कई चीजें निकलती हैं। उसके सभा का प्रयोग कई प्रयोजनों के लिए किया जाता था, सामाजिक भी, कभी कभी राजकीय यानी सरकारी भी। यानी जो मंदिर होते थे ये एक सामूहिक स्थल के रूप में भी देखे जाते थे। सामूहिक स्थल केवल धार्मिक अनुष्ठान के लिए नहीं, बल्कि किसी सामाजिक कार्य के लिए भी, या राजा के अगर प्रशासनिक कार्य भी निपटाने हैं, या कोई राजकीय कार्य निपटाना है, कोई मीटिंग करनी है, कोई सभा आयोजित करनी है, वहां भी इन मंदिरों का इंपॉर्टेंट रूप से प्रयोग होता था। और इसलिए मंदिरों के आसपास शहरों का विकास, शासन व्यवस्था का विकास भी देखा जाता था। ठीक है, ये ध्यान रखेंगे आप। इन सभागारों में से कुछ में देवताओं की मूर्तियां, नृत्य संगीत, नाटकों के विशेष कार्यक्रम देखने के लिए रखी जाती है। अब देखिए कितने सारी चीजें इन सभाओं पर होते थे। यहाँ पर एक तरह से इकट्ठा होकर कोई नृत्य संगीत भी हो रहा था, नाटक देखने का कार्यक्रम चलता था। तो ये मंदिर जो थे वो एक बहुत कॉमन प्लेस हुआ करते थे। इसके अतिरिक्त कुछ अन्य सभागारों का प्रयोग देवी देवताओं के विवाह समारोह का उत्सव आयोजन करने के लिए होता था। कुछ सभागारों का प्रयोग देवी देवताओं को झूला झुलाने के लिए किया जाता था। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट रूप से देखा जाता था। फिर विट्ठल मंदिर आता है इसमें। बहुत विट्ठल एक भक्ति आंदोलन के भी इंपॉर्टेंट रूप से पार्ट रहे हैं और विट्ठल फिर बाद में उनको भगवान के तौर पर लोग माने देखा जाने लगा, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ का दूसरा प्रमुख देवस्थल विट्ठल मंदिर है। ये माना जाता है कि विट्ठल जो है पुष्टि मार्ग के अनुयायी थे और रामानुज वल्लभाचार्य के बाद ये आए और भगवान के रूप में देखा गया। तो यहाँ का दूसरा प्रमुख देवस्थल विट्ठल मंदिर है। इस मंदिर के प्रमुख देवता विट्ठल हैं, जो एक महाराष्ट्र में पूजे जाते हैं। कर्नाटक में विट्ठल की पूजा को प्रचलित करना इस तथ्य का द्योतक है कि एक सामाजिक संस्कृति के निर्माण के लिए भिन्न भिन्न परंपराओं को आत्मसात कर लिया गया। Very very important line. तो ये जो विट्ठल थे, ये विट्ठल महाराष्ट्र के आसपास फेमस थे, ठीक, और महाराष्ट्र कर्नाटक एक दूसरे से लगे हुए हैं, लेकिन उनका मंदिर यहां विजयनगर में बनाने से क्या पता लगता है? इसका मतलब अलग अलग संस्कृतियों में पूजे जाने वाले भी जो महान विभूतियां थीं, उनको क्या किया जाता था, उनको इस अपने साम्राज्य में उनका मंदिर बनाकर सभी संस्कृतियों को मिलाने जुलाने का प्रयास किया जाता था। तो ये एक दूरगामी परिणाम दिखाई पड़ता है या एक दूरगामी दृष्टि दिखाई पड़ती है कि अलग संस्कृतियों के भी देवी देवताओं की मूर्ति, उनके मंदिर वहां पर बनाए गए, स्टैब्लिश किए गए। So this is very important.
इस मंदिर में भी अन्य मंदिरों के समान अनेक सभागार हैं। इसके अतिरिक्त रथ आकार का एक भव्य मंदिर का इसका प्रमुख आकर्षण है। ठीक है, ये आप देख सकते हैं इंपॉर्टेंट रूप से। विजयनगर साम्राज्य का भारतीय इतिहास में बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, क्योंकि हम then की बात करें अगर, इसका महत्व इस तथ्य में निहित है कि उसने दक्षिण भारत में हिंदू धर्म, सभ्यता और समाज को एक लंबे समय तक सुरक्षित और पल्लवित होने देने में सफलता दिलाई। तो अगर हम बात करें कि विजयनगर की आखिर में then क्या है इस भारत को, तो सबसे बड़ा then यह है कि एक विशाल साम्राज्य के रूप में उभरा, जिसने क्या किया, दक्षिण भारत में हिंदू धर्म, सभ्यता और समाज को लंबे समय तक सुरक्षित और पल्लवित करने में भूमिका निभाई। आसपास के मुस्लिम परंपराएं चल रही थी, <clears throat> पुर्तगालियों ने भी अपना प्रारंभ स्टार्ट कर दिया था। उस बीच इन सभी चीजों से लड़ते हुए एक बड़ी सभ्यता का निर्माण करना, उसको बहुत दिन तक बना के रखना, इसके अलावा सांस्कृतिक और धार्मिक रूप से भी बहुत तेजी से विकास करना, ये एक प्रमुख विशेषता रही विजयनगर साम्राज्य की। ठीक है, जिसमें मंदिरों का निर्माण हुआ, जिसमें धार्मिक सहिष्णुता देखी गई, जिसमें कृषि का बहुत विस्तार हुआ, जिसमें राज्यों में सैन्य सफलताएं भी उसने हासिल की। तो ये विजयनगर साम्राज्य की बड़ी इंपॉर्टेंट then है। आर्थिक संपन्नता की अगर हम बात कर लें तो विजयनगर साम्राज्य की गणना उन राज्यों में की जाती है जो अत्यधिक धनी हुए। पुर्तगाल निवासी डोमिंग पेस और ईरानी यात्री अब्दुल रज्जाक ने विजयनगर की समृद्धि की अत्यधिक प्रशंसा की है। तो अब देखिए, जब बाहरी यात्री आकर भी उसको एक तरह से कह सकते हैं वैलिडेट करते हैं, वैधता प्रदान करते हैं, तो ये हमें मानना ही पड़ेगा कि वो जो शासन व्यवस्था और शासनकाल थी वो बहुत उन्नत थी, बहुत समृद्ध थी और बहुत संपन्न थी। इन विदेशी यात्रियों के अनुसार केवल राजा ही धनवान नहीं थे, बल्कि उनकी प्रजा भी धनी थी। विजयनगर में कृषि, व्यापार और उद्योग सभी में उन्नति हुई थी। विजयनगर से कपड़ा, चावल, सोरा, चीनी, मसाला, इत्र विदेश निर्यात किया जाता था। घोड़े, मोती, तांबा, कोयला, पारा, रेशम ये विदेश से आयात किए जाते थे। इसका मतलब क्या है? <clears throat> विदेशी व्यापार ये क्या था, पूरी तरीके से वहां पर स्टेब्लिश था। और अगर इसके आर्थिक पक्ष में आप लिखेंगे तो एक पार्ट लिख सकते हैं उन्नत कृषि, उन्नत कृषि। और इस उन्नत कृषि में भी ऐसा नहीं कि केवल कोई एक तरह का अनाज, हमने भी देखा था मक्का, चना, बाजरा, तो कई तरह के अनाजों के साथ उन्नत कृषि थी, विदेशी व्यापार था, तो आर्थिक रूप से ये समृद्ध तो रहेंगे, इसमें कहीं कोई शक नहीं है। ठीक है, इस साम्राज्य में अनेक बंदरगाह और विजयनगर राज्य के आसपास एक छोटा जलबेड़ा भी था। तो अगर विदेशी व्यापार इंपोर्ट एक्सपोर्ट हो रहा है तो बंदरगाह तो होगा ही। और हमने पहले ही चर्चा की कि क्योंकि ये कर्नाटक ये कोस्टल एरियाज में थे तो इसलिए वो आसानी से निर्यात भी कर सकते थे। एक और इसका इंपॉर्टेंट पार्ट हमने देखा धार्मिक सहिष्णुता, जिसको हम अंग्रेजी में कहते हैं रिलीजियस टॉलरेंस, यानी हिंदू शासन के बाद भी मुसलमानों को संरक्षण प्राप्त था, ये इंपॉर्टेंट है। विजयनगर के राजा वैष्णव धर्मावलंबी थे। वैष्णव धर्मावलंबी यानी किसकी, जल्दी बताइए किसकी, विष्णु के पूजा करने वाले, यानी विष्णु के अवतारों में मानने वाले, परंतु वे अन्य धर्मों के प्रति पूरी तरह सहिष्णुता रखते थे। और वैष्णव संप्रदाय के संत भारत में, दक्षिण भारत में कौन हुए, तमिलनाडु में, जल्दी बताइए, तो तमिलनाडु में जो वैष्णव संप्रदाय या दक्षिण भारत में चल रहा था, हमने प्रीवियस चैप्टर में क्या देखा था, कौन हुए थे? तो ये हुए थे अलवार, जो 12 संतों का एक समूह था। ठीक है, तो ये भी साथ साथ में ध्यान रखिएगा। बारबोसा ने राजा कृष्णदेव राय की धार्मिक उदारता की बहुत प्रशंसा की थी और कृष्णदेव राय तो सबसे प्रमुख केंद्र बिंदु रहे इस पूरे शासन व्यवस्था की, खास करके जो आप विजयनगर साम्राज्य की जब भी बात करेंगे तो 2-3 प्रमुख राजा का ही मेन नाम आएगा, हरिहर, बुक्का, कृष्णदेव राय, और उनके धार्मिक सहिष्णुता की बहुत तारीफ की गई। बारबोसा ने लिखा कि राजा धार्मिक दृष्टि से उदार है। जिस समय उत्तर भारत में मुस्लिम धर्मांधता का शासन था, उस समय दक्षिण भारत में धार्मिक सहिष्णुता की स्थापना विजयनगर साम्राज्य की महान then है। This is very very important line, ठीक है, पॉलिटिकल लाइन भी है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए उत्तर भारत में क्या चल रहा था, दिल्ली सल्तनत है ना, स्लेव डायनास्टी, खिलजी, तुगलक, लोधी, इस तरह के वंश चले। इन वंशों में धार्मिक धर्मांधता यानी ऐसा देखा जा रहा था कि बार बार इस्लामिक शरिया पर चलाने का प्रयास, इस्लामिक कट्टरता का प्रयास। आगे मुगल काल में भी बहुत सारे शासक हुए, एक दो अपवाद छोड़ दें तो इस्लामिक कट्टरता को बढ़ावा दे रहे थे, उनका प्रयास था। लेकिन जो उस समय ये विजयनगर साम्राज्य दक्षिण भारत में चल रहा था, उस समय ये पूरी तरह धार्मिक सहिष्णुता का केंद्र बिंदु बना हुआ था, जहां हिंदू धर्म को मानने वाला शासक, हिंदू शासक, लेकिन धार्मिक रूप से सबको यहां पर संरक्षण प्राप्त था। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। कला के क्षेत्र में ध्यान दें, अगर उसकी then की बात करें विजयनगर एम्पायर की, तो इसमें कोई सानी नहीं है। आज भी हम्पी शहर में जो महत्वपूर्ण कलाकृति, जो भग्नावशेष, ये सारी चीजें आपको मिलेंगी, वो अपने आप में अनूठी हैं, रोचक हैं। तो विजयनगर में स्थापत्य कला के क्षेत्र में काफी उन्नति हुई। राजाओं ने अपनी राजधानी में भव्य भवन, सुंदर मंदिर बनवाया। राजाओं ने अनेक जलाशय, तालाब भी बनवाए। भवन तथा मंदिरों की दीवारों पर चित्रकारी की जाती थी। तो जो आर्ट एंड आर्किटेक्चर वहां से मिला है वो आज भी अद्भुत है, चाहे वो सोशल वर्क वाला इंफ्रास्ट्रक्चर हो, नहर, कैनाल, इस तरह की चीजें दिखाई पड़े, या मंदिर, विरूपाक्ष मंदिर और ये सारी चीजें, तो हम्पी के मंदिर तो सारे हैं ही हैं। तो ये अपने आप में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट। राजा कृष्णदेव राय द्वारा बनवाए गए 1000 स्तंभ वाला मंदिर हिंदू स्थापत्य कला का द्वितीय नमूना माना जाता है। इसके अतिरिक्त विजयनगर का विट्ठल स्वामी का मंदिर भी स्थापत्य कला का एक बहुत इंपॉर्टेंट नमूना है। ठीक है, हमने सारे मंदिरों का पिक्चर्स भी देखा प्रीवियस स्लाइड्स में। शिक्षा और साहित्य में अगर योगदान देखें तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट रूप से इसका योगदान देखा जाता है। यहाँ के विभिन्न राजाओं ने संस्कृत, तेलुगु और कन्नड़ भाषाओं में साहित्य में रुचि ली और संस्कृत तथा तेलुगु साहित्य की उन्नति भी हुई। कन्नड़ विशेष रूप से इंपॉर्टेंट था यहाँ पर। विजयनगर साम्राज्य के राजा स्वयं विद्वान थे और साहित्य के संरक्षण से, तो लिटरेरी जो सोर्सेज हैं, जो साहित्य का विकास और संरक्षण है, वो भी विजयनगर में देखा गया। ये पॉइंट्स आप बिल्कुल ध्यान देते हुए चलेंगे। वेदों के विख्यात भाष्यकार माधव विद्यारण्य, ये इंपॉर्टेंट है, विजयनगर साम्राज्य के प्रारंभिक काल में हुए थे। राजा कृष्णदेव राय के दरबार में महान कवि, दार्शनिक तथा धर्मोपदेशक थे। उनके उत्तराधिकारियों ने भी विद्वानों को प्रश्रय देने की परंपरा निभाई थी। तो वैदिक परंपरा, वैदिक ग्रंथ, इसके अलावा विद्वानों को संरक्षण देना, विद्वानों को अपने राज में रखना, अपने कोर्ट में रखना, ये सब विजयनगर साम्राज्य के राजाओं ने बिल्कुल जारी रखा, इंपॉर्टेंट रूप से समझते रहे। तो अगर सारे पॉइंट्स को हम समाप्त करने का प्रयास करें तो एक ऐसा साम्राज्य जो कि अपने आप एक विद्रोही बनकर, यानी मुगल दिल्ली सल्तनत के विद्रोह में हरिहर एंड बुक्का ने इसको स्टैब्लिश किया। संगम वंश, तुलु वंश, सुलु वंश, कृष्णदेव राय तक विशेष रूप से ये राज चलता रहा। और राम राय प्रधानमंत्री राष्ट्र में रहे, जिनकी अगुवाई में वो फिर एक जो पूरा दक्कन सल्तनत के संयुक्त मोर्चा ने जब तक विजयनगर को समाप्त नहीं किया तब तक ये चलता रहा ठीक ठाक से। इतने छोटे कालखंड में ही धार्मिक रूप से, सांस्कृतिक रूप से, आर्थिक रूप से विशाल प्रगति साम्राज्य ने पाई और एक अनूठा शासनकाल देखा गया, जो साथ साथ में ट्रेवलर्स की चर्चा भी हुई, जैसे कि अब्दुल रज्जाक की बात हुई, पेशो की बात हुई, इनको भी आप ध्यान में देते हुए चलेंगे। और इस पूरे चैप्टर को हमने समाप्त करने का प्रयास किया, जितने आपके सिलेबस के लिए इंपॉर्टेंट है वो सारी चीजें इंक्लूड करने का प्रयास किया। I hope कि ये सारा चैप्टर आपको एक बार में ठीक से समझ में आया होगा। कहीं कोई डाउट या कंफ्यूजन अगर इस चैप्टर में है तो अभी कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। बेहद बेहतरीन ये पूरा साम्राज्य रहा जिसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हमने देखे, ठीक है। एक और खास बात का ध्यान आप रखेंगे कि आपकी पढ़ाई को और आसान बनाने के लिए हमने एक वेबसाइट भी तैयार की है www.magnetbrains.com। तो इस वेबसाइट में अगर आप आएंगे तो यहाँ English medium, CUET, UP board, Bihar board, सारी चीजें ऑप्शंस हैं। मान लीजिए आपने 7 to 12 Hindi माध्यम सेलेक्ट किया, इसमें भी आप कोई क्लासेस सेलेक्ट कर सकते हैं। तो let suppose अगर आपने क्लास 12 सेलेक्ट कर लिया तो यहाँ गणित, इतिहास, राजनीति विज्ञान, भूगोल, अर्थशास्त्र जैसे महत्वपूर्ण विषयों की पढ़ाई आप कर लेंगे। जहां पर आपको क्या होता है, पहले पूरे सिलेबस का एक ओवरव्यू दिया जाता है कि हम क्या पढ़ाने वाले हैं। इसके बाद छोटे छोटे टॉपिक वाइज वीडियोज बनाए जाते हैं, फिर MCQs तैयार किया जाता है, फिर NCERT solutions, इसके साथ साथ previous year question, sample papers, ये सारी चीजें यहां पर आपको दे दी जाती हैं कि आप एक साथ एक जगह इनको पढ़ सकें, ताकि आपको कहीं ज्यादा भटकना ना पड़े। और क्लिक करते ही आपके सामने ये क्या होता है, पूरा चैप्टर खुल के आ जाता है, जहां से आप प्रीवियस वीडियो, नेक्स्ट वीडियो कुछ भी करके पढ़ सकते हैं। सबसे बेहद जानकारी खास ये है कि चाहे आप हमारे वेबसाइट से पढ़ें, ऐप से पढ़ें या हमारे यूट्यूब से पढ़ें, ये 100% मुफ्त है। तो आप फटाफट लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर लीजिए। इस चैप्टर से रिलेटेड कोई डाउट है तो अभी कमेंट बॉक्स में बताइए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में एक अलग टॉपिक के साथ, तब तक अपना ध्यान रखिए। Take care, bye bye.